लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्टरा चनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें अम् भूर्भुवा स्वाहय तक्सावितुर्वरे न्यम् भर्गो देवस्य धी मही धियोयोना प्रचोदयाई श्री गुरु चर्ण सरोज रजे निज्मन मुक्र सुधार वर्णों रखु वर्द मरजश जो दायक परचार बुद्धि हीन तनुजानी के सुमिरों पवन कुमार बुद्धि विद्यादे हूं मुहीं परहु कलेश विकार यह कालपनिक कहानी कल्युग में लेखक का एक सपना है जिसको फिल्म का रूप देते हुए इस बात का पूर्ण ध्यान रखा गया है कि किसी व्यक्ति किसी जाती किसी धर्म के विश्वास को ठेस न लगे बलके भगवान के प्रती सब किश्रधा और बढ़े हमारा भारत देश, धर्म, कर्म, मर्यादा और परमपराओं की बुनियाद पर खड़ा है और यह विश्वास किया जाता है कि और देवी देवताओं की तरह श्री हनुमान जी भी अमर है तो आएए भगवान श्री राम का नाम लेकर अपनी कालपनिक यात्रा शुरू करें और देखें के इस प्रम्हांड में चिरन जीवी श्री हनुमान जी कहां है पवन तने संगत हरने मंगल मूरती रूर राम लखने सीता सहिते रिवे वस हुसर भूर कि अवस्टियन की मूर भूर मूर कि हऊं घै डास निच भी राम जैश्री राम जैश्री राम जैश्री राम सिखा, प्ल्सियापती राम चंद्र की जै जै माता आज मेरी कौन सी मूर्टा पे हंसी आ गई बलके प्रतिक पौन पुत्र के शरीप सिंदूर देखकर शमा कीजिए प्रभू ये मूर्टा नहीं इसकी प्रेना तो मुझे माता सीता से मिली युगों पहले एक दिन हाँ एक दिन माता पबन पुत्र यदि आज्या हो तो एक प्रशन पूछू पूछू बहुत दिनों से एक बात पूछना चाहता था क्या कि आप अपनी मांग में सिंदूर क्यों भरती हैं पबन पुत्र तुम्हारी बातों में वालिक का भोला पन है तुम सिंदूर लगाने का अर्थ नहीं जानते नहीं माता सिंदूर लगाने से स्वामी की आयू बढ़ती है अधिक समझ गया मता समझ गया इनारान बिल्कुल समझ गया है जैश्री राम जैश्री राम और उसी दिन से अपने शरीड पर संदूर डालना मेरा करतवे बन गया ताके सब कि स्वामी भगवान श्री राम की आयू अनन्त हो और यह शुबकारे मैंने आयोध्या जी में अर प्रभू उस्यों की आयोध्या और कलियों की आयोध्या में बहुत अंतर है ऐसा नहीं हो सकता प्रभू ऐसा हो गया है पावन पुत्र जिस भूमी पे आपके पावन चर्ण पड़े हो वो कैसे बदल सकती है यह असंभव है प्रभू असंभव सब कुछ संभाव है पावन पुत्र जब मैं मर्यादा में बंधा हुआ था को तब मैंने स्वुन् सीता की अगनी परिक्षा ली थी आज तुम्हारी परिक्षा है परिक्षार मेरी हाँ पावन पुत्र हमारी इच्छा है कि तुम ना किवले यूद्या ही बलके संपूर्ण भारत वर्ष वहां के लोग वहां का वातावर्ण देख कर आओ जो आग्या प्रभू जो आग्या किन्तु साथान हमारी आग्या के बिना तुम अपनी शक्ति का प्रियोग नहीं करोगे जी समझ गया प्रभू जाओ और जाकर देखो कैसा है ये कल्यूग कि बोल सियावर राम चंद्र की जय कपीश चिहूं लोग उजागर राम दूत अतलित बलधामा अंजनी पूद्र मधन सुत नामा महावीर विक्रम बजरंगी सुमति निवार सुमति केसंगी कंचन वर्ण दिराज सुवेशा कानन कुंदल कुंचित केशा हाथ बजर अरुद्वजा विराजे कान्दे मुझ जनीव साजे शंकर सुवन के सरी नंदत प्रेज प्रताप महाजगवन्दत विद्यावान गुणी अतिचातुर् राम काज करिवे को आतुर् विद्यावान गुणी अतिचातुर् राम काज करिवे को आतुर् प्रभु चरित्र सुनिवे को रसिया राम लखन सीता मन पसिया सुख्ष्म रूप धर सी यहीं दिखावा विकट रूप धर लंक जरावा भीम रूप धर असर सहारे राम चंद के काज समारे लाए सजीवन रखन जी आये श्री रखुमेर वरश पुर्द आये रखुपती की हिन पहुत बड़ाई तुम ममप्रिय भरत समभाई पुल सियावर राम चंद की जये शांत हो जाईए ऐसे भुकम ऐसे जटके तो कोईना डैम की वज़े से आते ही रहते हैं आप लोग शांती से बड़ जाईए बड़ जाईए कसम है बजरंग बली की जहां राम लीला होती है वहां हनुमान जी होते हैं वहाँ कोई संकट नहीं आ सकता बड़ जाईए मैं ठाकुर हनुमान सिंग बच्पन से ही हनुमान जी का भग्त हूं और अगर हनुमान जी के सीने में भगवान राम है तो पोस्ट मॉटम की रिपोर्ट के बाद मेरे सीने में से भी हनुमान जी ही निकलेंगे अब आप लोग शांती से बट जाईए बाईो बट जाईए जाए हाँ और शांती से राम ळिला देखिए है का सेच जी बहुत ही भुड़ी खबर है सेच जी क्या वह आज णहीं आने वाला कौन अनुमान हैं माद करका अघे हम तो बरबाद डो कि यूट और वो भी दो पहले तो हनुमान किसी का साला नहीं और दूसरा में बिमार नहीं बिलकुल स्वस्त हूं स्वस्त चंदन लगा के एक बात है आप इसी को दस पंदर रुपए जादर दे कर हनुमान बना दीजिए बिलकुल मेकप में आये हैं एक तब रेडी में नुम हनुमान का नाम हनुमान अरे दूसरा नाम होगा कोई पवन पुत्र कि पिभिए नो ठांक क्तों क्या आ ये नौकर तो मैं समयता हूं प्रन्थु यह क्या होता है चंदन लगा के हमारे हमली रख भाण का मक्रों है हनुमैय अपने राम के सिवा किसी का काम नहीं किया दुद इच्चकुछ। नहीं होना है, एक तिंगक्तिंग कुछ नहींदी, चलो चल के तूसरा हनमान धूंडो हनमान गली में पावन पोत्रिप जी प्रभु यplain और लुक्य क्या तूणे क्या क्या तूम्ने उन्हे निराश कर दिया जाओ जो यह कहे वो करो ये कलियुग है कलियुग जो आ गया प्रभू जो आ गया ठेहरिये हैं क्या है आप जो कहेंगे वह मैं करूंगा हवश्य करूंगा देखा मिश्रा इन एक्टों की जरासी चमचागीरी करो न तो इस सर पर चड़ने लगते हैं चंदर लगा के और जराइने जमीन पर पटग दो तो फिर ये अपनी चमचागीरी करते हैं अच्छा तुम जाओ उदर का काम कर आच अच्छा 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 तुम अच्छा आच्छा ने बूटी की प्रतिच्छा कर रहे चंदर लगा के कुझली कुझली की बूटी कुझली की बूटी अच्छा तुम होश में ना आये मेरे बैया तो मर जाएगी हम सब की मैया छाज आएगा मातम रोहेगी आयोजा ना चुठेगी रावर की लंका करके ताता थैया ताता थैया कब उठेगा तुमेरे बैया महाराजा धिराद मत हो परेशान आजाएगी लखन में जान जब लेकर आएंगे संज्यूनी हनुमार मास खुजली हो रही है तीप रही है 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 यह दुष्ट पापी मादिरा पीकर राम लीला करते है मैंने जीवत नहीं छुड़ूँगा मैं मैंने पीता सब खुजली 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 अनुमान बड़ी खुजली हो रही है रही है पात रहो यह यह सब क्या कैंग यह और रामाइन है देवी और सजनों पहले मैंने रावन की लंका जलाई थी अब इस मंडुए को आग लगा दूना बोल सियावल राम चंडर की जये रूप रूप धर सी यहीं दिखावा विकट रूप धर लंक जरावा रूप धर सी यहीं दिखावा विकट रूप धर लंक जरावा जये बचरंग बली उड़ता हुआ इंसान? हम् ये बेइमान जरूर किसी दूसरे देश का जासूस लगता है जेम्स बॉन की तरह मशीन लगा कर उड़ रहा है और वो भी मेरे बजरंग बली के भेस में ये बाईयो इधर आओ देखो चलके हेड़कॉर्टर्स के रिपोर्ट करते है ये ये जरूर किसी दूसरे देश का जासूस लगता है हमारा देश खत्रे में है चलो मैं हनुमान चालीसा पढ़कर इसा पकड़ लूगा जह बचन बली जह बचन बली जह बदन तुम रो यशगावे अस्त ही श्रीपति कंथ लगावे सनकाचिक ब्रम्हा की मुनीशा नारद सारद सहित अहिसा या मुक्वेर जिग पाल जहाते कभी को बित कही सके कहाते तुम उपकार सुगी वही पीना जाम मिलाए राजबज पीना पावन पुत्र जी प्रभू यह सैनिक है इन्हें अपना कर्ताव वे करने दो यगर मुझे तो कुछ बताईया प्रभू मैं तुम्हारा रूप नायन वेश फूशा सब बदल दूँगा जो भाशा तुमसे बोली जाएगी ना के ओल उसे तुम समझोगे बलके बोलोगे भी जो आ गया प्रभू कमान कमान हलिया यह यह मेरी पूश यह पावल पूश्ट्र लेकिन यह समझ लो के अपसे तुम केवल काल्पनिक हनुमान होगा सिर्फ काल्पनिक अब तुमको सब के साथ मनुष्य जैसे वहवार करना होगा जो आ गया प्रभू जो आ गया जैशी राम है है एक्सक्यूज में और सुनो हुआ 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 कहा गया सारी हाथ तो कोई भी नहीं है अरे तो फिर गया कहा एक तो देश हात्रे में है जै हनुमंत असंत हिदकारी रखियो प्रभुजी लाज हमारी जै हनुमंत सूट वाला हुआ सर यह आज के फैंसी शो का इन्विटेशन कार्ड आज आपको वहीं जाना है सर प्लीज पवन कुमार कुमार ये सर, आजकल नाम के बाद कुमार लगाने एक फैशन हो गया है जैसे दिलिव कुमार, राजेंदर कुमार और मनौर मैं मैं समझ गया, समझ गया अब चलिए स्टॉप, स्टॉप, वेट, वेट प्लीज कुछ चक्कर है क्या चक्कर है मैं ऐसी हो, कापेपर्स प्लीज जी गाड़ी के कागजा दिखाईए ये लिजी पवन कुमार, तुल्ची निवास गयारमा रास्ता जूपारले स्कीम यही न कुछ समझ मैं नहीं या था, ये लिजे ये रहा मेरा विजिटिंग कार्ड अगर कुछ समय नहीं हो, तो बंगले पे आजाना मेरा दर खुला है, खुला ही रहेगा तुम्हारे लिए कसम बचरंग बली की कुछ शक्सा हो गया था मैं आपको स्मगलर दिखता हूँ नहीं, नहीं नहीं तो मैं आई नो ये नेम प्लीज आपका नाम मैं नेम इस कहां गया, हाँ मेरा नाम है हनुमान सिंग, ठाकुर हनुमान सिंग होगा, लगते तो नहीं देखिये देखिये आप मेरी कंप्लेंन मत कीजेगा यूूू। यह रहा भगवान श्री राम का प्रसाद चौँ ड्राइवर जहां से वो उड़ता हुआ जासूस गायब हुआ वहीं से यह पवनकुमा निकला जरूर दोनों में कोई कनेक्शन है ठीक है, इसका भी पीजा करता हूँ देखता हूँ भाग कर जाए बाग कर जाए गर्विगता हूँ भाग के जादा गहा है गुद इविभड़ा वेलकम, वेलकम सारे यूर टेबल, टेबल सार्झ, यूरचेर, चेर सार्झ इवम में श्रूर श्रूर श्रूर। ठीक्यो श्रूर आँणू जी वहुँँग तेको टेको मुझे को यारो माप करेना यूँआ चेंच चेंच सार कीपो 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 100 100 थेंक्यू खीसो खीसो कीसो कीसो कसम है राप भैर्वी की कोई नया पक्रा लगता है क्या सुजा यह सार है यह सार दो करूर मांटी सिली ने दो करूर सिंट तो टल हो गए 25 करूर कौन है यह शिरी पावन पावन कुमार जी किसी रियासत के राजा राजा है वेरी वेरी भी कारो बार कारो बार और साथ में इस बिग टाइकून टाइकून तुम्हें कैसे मालू सर मैंने निचे रिसेप्चन रिसेप्चन में सुना है कामनी इस इतना बड़ा आदमी और भैरों से नहीं जानता बड़ी अची बात है कौन हलो पवन कुमार जी हलो मेरे नब भैरों सिंग है सुगवार इसे मिलिये यह है मेरी सेक्रेटरी मिस कामनी कामनी और कामना में कितना अंतर यानि कितना डिफ्रेंस होता है यह मैं जानता हूँ आई अंडिस्टैंड लगता है आप बहुत पड़े लिखे हैं जी बहुत तो नहीं लेकिन एक सब्जेक्ट को छोड़कर बाकी सब में पी एच डी यहनी के डॉक्टरेट कर चुका हूँ कौन से ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें अपने पी एच डी नहीं किया जी वो रेड लाइट एगे मेर मतलब है जिस सब्जेक्ट में आप और भैरो सिंग ने पी एच डी की है मैंने नहीं कि जनाब हमारी सोबत में रहेंगे तू सब्जेक्ट में भी आपको पी एच डी करवा देंगे लेकिन पढ़ाई बहुत करनी पड़ेगी पोथी पड़ पड़ जग मुआ पंड़त भयो ना कोई धाई एक्षर प्रेम का पड़े सो पंड़त होई और अब आज के हमारे फैंसी जैस का लास्ट आइटम हमारी चीफ गेस्ट शीमती कम्रा देवी की बहु मिस्स सरीता पेश करेंगी सरीता यह तो मंत्रा है थू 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 हाँ क्या कहा ताजा तश्रत ने राम को राजपाट सोमने का फैसला कर लिया क्या कहा राम तुम्हारा बेता है तुम्हारी सेंस कुछ नॉनसेंस बन गई क्या कहा मेरा राम ऐसा नहीं है अरे राम और तुम्हारा राजा राम जैसा भी हो कौशलिया को तुम नहीं जानती वो चुडेल है चुडेल पक्वास बन करो अगर तुमने गाली दी तो मैं तुम्हारा सर फोड़ दूगा अरुवाँ यू इडियट तुम अपना फैंसी रिस तेखा चुके हो लेकिन हनुमान बनकर हनुमान के डायलोग बोलना तो मेरा फर्ज है ना ठीक ही का इसने मिस्टर भड़ो जिंग भैरो सिग येस भैरो सिग बिलकूल ठीक है रहा है मंतरा फैंसी शो का फर्स्ट प्राइज मुझे लेना है समझी या फोड़ो सर तुम नशे में बोल रहे हो हाँ तुम विस्की पीकर एक्टिंग कर रही हो और मैं ठर रहा बोलो सिया पदी रामचार की जैए घोर कलियों गए मिस्टर भड़ो ये क्या हो पर्मकबार जी हनुमान का रोल करने वारा शराब पिये ये मुझसे बरदाश नहीं हुआ जज सहब के फैसले के मुताबिक हमारे फैंसी जज शो का फस्ट परईस मिस्स सरीता को दिया जाता है मंतरा को फस्ट परईस विकाज दिस इस कल युग अंडरस्टाइड वेल दन डार्लिंग वेल दन कंग्राइचुलेशन, क्या गैट अप किया है, क्या एक्टिंग की है ये सब आप ही के टेनिंग है ममी इस आल राइट, ताइम वेस्ट, मनी वेस्ट, एक्सेप दिस थैंक्यू भान, आप जिगर थाम के बैठिये और देखिये बूरी मंतरा का असली रूप राम, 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 राम नारी, और ऐसे वस्त्रों में भारती नारी के नाम पे कलंग है अरे, बाडी, खुबचुर बाडी, 36, 28, 36 और राम, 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 राम बारती नारी और शिगरेट? बेटे जी ममी लगता है फैरव सिंग में कोई बड़ा बकरा फसाया है सारीता पवनकुमार जी, सारीता जी आईए, आईए टाइम वेस्ट, मनी वेस्ट आईए, मैं आपको पवनकुमार जी से मिलवाता हूँ हालो, मिस्टर पवनकुमार नमस्ते, मेरा नाम कमला है और ये मेरी बहुत सारीता हलो जिन हाथों में सिग्रेट होता है न मैं उनसे हाथ आज भी नहीं मिलाता लीजिये, मैं हाथ धोलेती हूँ कमली डाले, पिर हाथ धोला दो बस अब ठीथ है न विस्की गंगाजल नहीं होती विस्की इस नाट गंगाजल और गंगाजल से भी सिर्फ तन का मैल धुलता है मन का नहीं मैं चलों मिस्टर पावन कुमार जी आप तो रेली बहुत बड़े फिलोसफर हैं सर इता जी मेरा सुझा हुआ है कि आप अपना नाम सर इता से बदल के पतीसा रख लें पतीसा? खाने की चीज़ा है मीठी मीठी और पंजाब में तो कमाल मिलती है अगर यह पसंद नहीं तो कट नोजयने के सूट नगा रख लो माय बड़ा आया तीस मार खाव कामनी आप कौन? जी मैं कमला जी का बेटा दमन और यह है मेरी होने वाली वाइफ निर्मला नमस्ते आप अपनी माता जी की इखलोती संतान है? जी नहीं मेरा एक भाहिया रमन और वहाँ उनकी वाइफ सरीता वाइफ से धरम पत्नी अच्छा शब्द है आपने बिल्कुट ठीका हा मुझे आपका करेक्टर यानी के चरित्र इन सब से अच्छा लगा है धन्यवाद धन्यवाद की कोई जरूरतनी में तो सिर्फ इतना कहना चाहता था के बीवेर अफ डॉक्स मतलब तुमने मुझे कुट्ता गात I will kill you देवतारी तला क कौन मारी मतलब अरे महराष्ट में रहते हुए महराठी नी जानते शहर मानी चाहिए देवतारी तला कौन मारी का मतलब है याखो राखे साहिया, मार सके ना कूए बहिन, डसने वाली चीज़ों से बचो तेरी तो? क्या? यू स्काउंडरल इस बार तो संजीवनी भी मुश्कल हो जाएगी नमस्ते, नमस्ते जी, आपके सेक्टरी साब से आपका टाइम लेना चाहते हूं इसलिए? आज की मुलाकास से, जो पेड़ुगा है, उसके फल खाने की फल? प्लीज? ओ, सॉरी, प्लीज, डिसपॉइंड मत कीजेगा हमने आज तक कभी किसी को पाइंड नहीं किया, मतलब डिसपॉइंड नहीं किया अके, सी यू तो मर्टन क्लॉग चैला, कपड़ तो कल दिखाऊंगी मिस्टर कुमार येस, मिस्स, मिस्स, मिस्स सरीता माँने सोचा, शायद मेरे सुजाओ के बाद आपने अपना नाम बदल दिया हूँ सरीता सरीता ही रहती है, वैसे आपने मुझे ये सुजाओ क्यों दिया था इसलिए कि भारती नारी का नाम बदनाम न हो जाए हाय, बदनाम भी गर होंगे, तो क्या नाम ना होगा देखी मुझे यहाँ कामनी जी ने बुलाया था, कहा है वो बस आती ही होगी वाएं तो उनसे कह दीजिएगा, मैं आया था अच्छा सरज्जा जी, जय श्री राम मिस्टर कुमार इस देश में वाकई कपड़ों की कमी है वाट अरो भई हटो, मुझे आराम से बैठने दो मैरी मा अच्छे वालो, मैं चला पूरा चल भाग चले, चल भाग चले पूरब की ओ प्यार मेरा आला चोरी कर ले ये बच्छिम के चोर रे चल भाग चली, पूरब की ओ प्यार मेरा आ चोरी कर ले ये बच्छिम के चोर रे चल भाग चले पूरब की रोद हुम्मे, हुम्मे गर ये तेरा रंग सलोना आर ये काले ने न होते देखे तुझको पच्छिम वाले आज ये बेटे न होते राम करे, राम करे तुँ हो जाए गोरा भाग चाए सब चोर रे चल भाग चले बाग चले पूरब की रोद हुम्मे, हुम्मे बेखे चारो और शिकारी रूपा जाल भिछा के हुम्मे, हुम्मे ओ पूरब के भोले पनची उर्जा पंठ भला के ओ मेरे ओ मेरे पूरब के चंदा जूठे है ये चकोर रे चल भाग चले भाग चले पूरब की यो ये जो भटक गया है, हिन्हे रास्ते पर लाओ प्रभू, जैसी राम जै हनुमान जी की बजरंग बली, इस रमन का प्रणाम स्विकार करो जैर बजरंग बली, कहिए कमला जी क्या आगया है पुजारी जी, हनुमान चालीसा का पाट कर दीजे कल रेस में हमारा घोड़ा चेतक दोड़ रहा है और हमने अपनी सारी पूंजी उस पर लगा दिये आप हनुमान जी से प्रातना कीजिए, हमारा घोड़ा जीच जाए देखिए, कितनी सुन्दर चांदी की आँखे हमने हनुमान जी को आरपन की है ताकि उनकी कृपा दुष्टी हम पर पड़े सुन्दर, अती सुन्दर, महावली अवश्या आपका कल्यान करेंगी ये लिजे पुजारी जी, आप भी खुश रहिए अब मैं भी खुश, हनुमान जी भी खुश, जय बजरंग बली जय बजरंग बली की जय बजरंग बली टाइम वेस्ट, मनी वेस्ट पुजारी को पैसे भी दिये, और चांदी की आँखें भी चड़ाई जब मैंने उस जौकी को खरीद लिया है जिसका घोड़ा इस रेस में फस्ट आने वाल है तो फिर ये सब क्या, क्या आप लोगों को मुझ पर भरोसा नहीं है तुमने जिस जौकी को खरीदा है उसका नाम शैतान सिंग है और शैतान को मुठी में रखने के लिए भगवान को बस्मे करना बहुत जरूरी होता है यहां भी आगए दुम हिलाते हिलाते क्या काम है, क्यों आये हो मां का युद्या जिसे तार आया है, वो सक्त बिमार है बगवान के लिए मुझे कुछ पैसे दो, मैं उसे यहां लाओ, उसका इलाज करवाओं क्योंकि कैंसर का इलाज सर्फ बंबई में होता है कैंसर वालों को तो इतिन मरना ही है फिर यह बंबई लाने ले जाने का खर्चा क्यों, उसे वहीं आराम से मरने दो कमला, मैंने अपना सब कुछ तुम्हें सौफ दिया है और तुम चंद पैसों के लिए मेरी मां के लिए ऐसा कह रही हो याद रखो बगवान से डरो, एक दिन ऐसी सज़दा देगा कि जिन्दगी भर याद रखोगी शट अप यो ओल्ड मैं, यू बुढ़े पती एक बात कान खोल कर सुन लो अगर आएंगा ऐसी बात की ना, तो घर में जो दो वक्ती रोटी मिल रही है, वो भी बंद हो जाए मैं पूछता हूँ कि आगर मेरी मां का दोश क्या है उसका दोश ये है कि हमारे पूर्खों ने जो राम, लक्षमन, सीता की मूर्टियां छुपा रखी है वो उनका राज जानती है उन मूर्टियों की कीमत करोड़ो रुपे है वो पता नहीं बताती और उस बुढ़िया ने इस राज को कैंसर की तरह अपने सीने में छुपा रखा है माने अगर मुझे बता भी दिया, तो मैं तुम लोगों को नहीं बताऊंगा मैं गलियों में भीग बांग लूगा, भूका मार जाऊंगा मगर अपने भगवान को बेचकर ये पाप नहीं करूगा तो फिर ये कौन से पाप की सजया भोग रहे हो तुम अरे इसे बड़ा पाप और क्या हो सकता है कि मैं इस चुड़ेल की जादीगी बुटे, मेरी मा को चुड़ेल का मरने दो इस बुड़े को यहाँ पर, चलो हम चलते हैं आजाओ, जाओ, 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 ये मैं कह रहा हूँ छाओ, ए मामीर, इस तरह जीने से टो मेरा मर्जण यह जाओ, मर्जण यह, चाओ अगर आपने ऐसे आत्महत्या कर ली तो क्या ऐध्या जी में आपकी माता जी जीते जी नहीं मर जाएगी छोटा नहीं करते क्या नाम है आपका डश्रत अरो जिसने आपको मारा वो मेरा बेटा रामन और दूद्रा दामन मट्राम बेटे ने अपने पिता को मारा कि एक यूगो था जब बेटे ने अपने पिता दश्रत कहा पान कर 16 बरस का बनबास घाटा था और एक यूग यह मटे अपने अपने मेरा नाम दशरत था, इसलिए मेरी माँ एक न्या मज़ चलाना चाहती थी, उसे इस दशरत के लिए अपनी पसंद की लड़की चाहिए थी, उसे लड़की मिली, मगर उस वक्त जबकि इस दशरत का एक पौँ बढ़ापे की तरह बढ़ चुका था, फिर मैंने अपने दोनों बेटों का नाम रमन और दमन रख दिया, मुझे कमला पर बहुत विश्वास था, लेकिन वो जुरूर से ज्यादा चालाग निकली, उदने एक कोरे कागत पर मेर मुझे दस्तखत करवा लिये, और सब कुछ अपने नाम कर लिया, मुझे बिकारी बिला दिया, बिकारी बिला दिया, नहीं, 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 भागवान राम पर विश्वास रुखिये, सुनिये, ये लीजी रुपए, आयोध्या जी चाहिए, माजी को लाइए, और यहां उनका इलाज किजिए, मगर ये सब उफकार आप किसलिया कर रहे हैं, धर्म का पालन उफकार नहीं होता, पैसे आप आयोध्या जी से कब तक लाटाएंगे, कुछ चार-पांच दिन में, चार-पांच, यानि कि मंगलवार तक, यहां हनुमान जी के दिन, हनुमान जी सुनिये, एत्वार को इनका घोड़ा रेश में दोड़ेगा, सोमवार्ता के इनका जो कुछ होना है, वो चुका होगा, मंगल के दिन, मैं आपको आपकी घर किसी न किसी रूप में मिलूँगा आप हैं कौन? भगवान शिरी राम का एक भक्त, अब आप चलें, आपको अयुद्यजी जाना है आपका बहुत बहुत दन्यवाद जये शिरी राम जये शिरी राम नचिरी राम पर भू सुक्य रखे, घोर कर यूख रभू तेरी इस धर्ती पे कैसे कैसे इंसान है और कैसे कैसे शैतान शैतान सिंग जी हमने रेस कोर्स के अलावा दूसरे प्राइवेट बुक्यों के पास भी कुल मिलाकर दो क्रोड पर अपने चेतक पर लगाए हैं वो फुलूख है डेट आई नो लेकन जीतना उसी को चाहिए आप बेफिकर रहिए आप जैसा चाहते हैं वसा ही होगा और आप उची देर में आज की रेस शुरू होने वाली है आच ओफ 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 सुबा सुबा कौन चीक आँ हाँ मिस्टर पवन कुमार तो आप भी रेस खेलने का शौख रखते हैं क्या हूँ खेलना भी बुरा देखना भी बुरा वैसे तुम कौन से गदे गदे नहीं घोडे पर माल लगा रहे हो देखिए एक तो मैं पुलिस वाला हूँ और अब भी ड्यूटी पर हूँ और दूसरे मैं हनुमान जी का भक्त हूँ मैं जुआ नहीं केलता तो फिर आप ये रेस कोर्स में क्या करने आए हैं बताता हूँ अपना जिन्दगी में एक ही मिशन है क्या है और वो है उस उड़ते हुए जासूस को पकड़ लिया ना तो यह चमतकार हो जाएगा और अगर चमतकार ही देखना है ना तो मुझे आजमार मैं कैसे और शैतान सिंग्ग नहीं मिरा नाम हनुभान शैतान सिंग्ग वो जो जो कि है ょकी हाँ वो जिस घॉड़ी पर बाइट रह आ है ना उस पर हधुड़ा नामा लगादो माल जोक्रा नई नई ने ने फोड़ा झान नई अरे घर मान जाओ अरे बहाई नहीं अगर भाई कहते हैं, तो भाई का कहा मानो, लगा दो थोड़ा सा मान, जुए के लिए नहीं, यूही, जीट जाओगे, तो किसी जुरूरत मन को दे देना, और अगर हार गया तो, आगे तो फिर मुझ से ले लो न, ये हुई ना बात, तो जाके लगाता हूँ और रेस शुरू हो गई, शैतान सिंह का घुडा, तुफां में जब से आगे निकलता जा रहा है, ये क्या, शैतान सिंह पीछे रहा है, जो हो, मरवादी, यान, बोजिये, लो मेरे पैसे बहुत, वो देखbereich रेस इस्तिला। रेस अभी चालो है। रेस का फैसला तो हो गया। और वो शैतान सिंह देखो लगता है किसी कत्यूप पे बैठा है। आपना नाम मत बचलो। मेरा नाम ठाकुर हनुमान सिंह है। वो देखो। उदर उदर। देखो। अरे ये भी गायव हो गया आगे बर, आगे बर, आगे बर ये कैसा चमव्क्तार हुआ अचनक शेयतान सिंग ड driven by अब शेजान सिंग काँ है शेयतान सिंग्र भुस्क नतीक मुँच चुगा है शेयतान सिंग जीत रहा है शेटान जीम जीता है! शेटान जीम जीता! एच! कसम है रग भैरुमी की बैरोल सिंह को तू सरफ एक ही चिंता रहती है गरीबों को अमीर और अमीरों को गरीब कैसे बनायाजा आफो! हम गरीब क्या? हम तो कंगाल हो गए हैं सट्टा खेला तो ठकका लगा, मटका खेला तो छटका लगा, और रेस ने तो हमें सीरियस केस बना दिया है, कसम है, राख भैरवी की, चालीस लाक रपया दो, चार को रोड बना दूँगा, मगर कैसे? स्मगलिंग, स्मगलिंग? हम, मेरी बात मानोगे, तो स्मगलिंग से सब किंग हो जाओगे, कोई किंग, कोई क्वीन, मिन मतलब है, कोई ताजा, और कोई रानी, मगर भैरव सिंग, अब इस मकान को छोड़कर हमारे पास कुछ भी तो नहीं, वही मैंने जो कहना था, सो कह दिया, वैसे कभी, आपने वो मूर्तियों का सिकर किया था, हाँ, किया तो था, मगर वो बुड़िया है ना मेरी सास, तस से मस नहीं होगी, अब तुम जानो और तुम्हारा काम जाने, मैं तो चला, 40,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00 इडियट, कामीनी बात भैरव सिंग से करती है, लेकिन देखती तुम्हे है, और वो तुम्हारा काम कर सकती है I see, ममी, मज़ा आगया ममी ममी, मेरे न माँ बाप, न भाई भेन, मैं मांगो तो किस से मांगो इडियट, बहुत दिनों से भैरव सिंग तुम्हे राग भैरवी सुनाना चाहता है सुनना मत, सुनने का वादा कर ले न I see, समझ गई, और दावन तुम I am not an idiot, माम तो तुम क्या करोगे? निर्मला के माता-पेता चार धाम की यात्रा पर गए हैं और जाने इसे पहले वो सारी जाइदाद निर्मला के नाम कर गए हैं वो दस बड़ा लाग की तो होगी, माम I see लेकिन ममी, अपने इसे के दस लाग आप कहां से लाएगी? Here you are an idiot कैसे? Bank manager Mr. Krishnamurti, मुझ पर लगटू लाल समझो मैं उससे लोन ले लूँगी, अभी फॉन कर देती हूँ Time West, Money West Oh, my mom is great Hello Hello, मैं Krishnamurti साफ से बात कर सकती हूँ क्या कहा? वो आज सुखा की फ्लाइट से कश्मी चले गए क्या? एक मैने के बाद आएंगे Oh my god Mamma, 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 अरे, ये क्या हो गया? अरे, ये तो भिहोश हो गएंग Mamma, Mamma, Alak Niranjan प्रिए भालक, प्रिए भालिका, थोड़ा थप पीछी हो जा, हो जाओ श्याबाज Alak Niranjan, Alak Niranjan, Alak Niranjan, होश में लाया, Alak Niranjan Mamma, Mamma, मैं गिली कैसे हो गई, परिश हुए थी क्या? Mamma, स्वामी जी के खाली हाथ से आप पर पानी की वर्षा होई, और आप होश में आ गई Mamma, आप तो बेहोश होगी थी, यह तो स्वामी जी का चमतकार है Alak Niranjan Mamma, आप कौन है? Alak Niranjan, हम जो हैं सोहें टेलीफोन पर बेंक मेनेजर नहीं मिला तो आप बेहोश होगें? आप यह जानते हैं सिर्फ दस लाग की बात है ना? आप यह भी जानते हैं हम यह भी जानते हैं कि बेंक मेनेजर कृष्णमूर्थी जो त्रवना मलय वले रमन महारिशी जी का पुजारी है उसका टेलीफोन आने वाला है Alak Niranjan टेलीफोन सुन जी, टेलीफोन सुन जी हलो हलो, कौन बलता जी? मैं कमला भूल रही हूं हम कृष्णमूर्थी जी कृष्णमूर्थी कृष्णमूर्थी जी आप तो कश्मीर जाने वाले थे न? हम जाने वाले था आरपोर्ट गया और मालम हुआ उगरवादी तारा रिसना प्लेन में इतना बड़ा बंब रखा हम डर गया जी पतनी से भी डरता जी तुमको कैसा मालम हुआ जी किसको मालम हुआ बीच मैं कौन बोलता है हमको बोलो यह मैं बाद में बताऊंगी क्रिश्णमूर्थी जी क्या आप मुझे 10 लाक का लोन दे सकते हैं 10 लाक हम देगा हम देगा तुम और भी कुछ मंगो तो हम देगा थेंक्यू सो मच थेंक्यू वेरी मच मा बंद करो बंद करो क्यों देवी वो गया ना कल्यान स्वामी जी मेरे चलन मत छुओ तो फिर अगर चलन छुन नहीं है तो अपनी पूजीये सास के छुओ अपने देवता समान पती के छुओ लेकिन स्वामी जी वो तो एउद्धा गए है इस वे देखो आगे जी आगे जी प्रणाम मा जी प्रणाम दादी मा पिताजी पिताजी प्रणाम लाईए जी मुझे देदीजी बेका दस्रत यह सब मैं क्या देख रही हूँ? मा, यही तो मैं तुमसे पूछना चाहता हूँ यह सब स्वामी जी का चमतकार है अला, अक्ष्निरंगल स्वामी जी, यह मेरी सास हैं और यह मेरे पती दश्रत हैं मा जी, मेरा प्रणाम स्विकार हो और हादस्र जी का इनसे तो मेरा जनम-जनम का नाता है अच्छा बच्चो, आप लोगोंने भी दस-दस का बंदोबस करना है जल्दी जाओ जाओ, जल्दी जाओ, टाइम वेस्ट, मनी वेस्ट स्वामी जी जी, हम थोड़ी देर विश्राम करना चाहेंगे स्वामी जी, ये घर तो आपी का है इस घर में कोई वेजिटेरियन कमरा है जी मतलब शुद कमरा हाँ, मैं आपके लिए शुद कमरे के तयारी करती हूँ, आईए स्वामी जी, आप कहीं वो आप से किसी ने मंदर के बाहर कहा था कि आप माजी को लेने और युद्या जी जाहिए, मैं किसी ना किसी रूप में घर आ जाओंगा, मैं आ गया अलाग निरंजन, ये ये, मैं कह रहा हूँ अब माजी का इलाज जल्दी शुरू करवाईए अच्छ अब मेरे संबंध होता, तो मेरे यान लवकुष्णा पैदा हो गए होते कामनी, दिल से तो मैं तुमारा हूँ ओ डालिंग इधर तुमने पैसे दिये, उदर मेरा काम बना काम बनते ही मैं मा के आचल से निकला सरिता को छोड़ा, और फिर जनम भर के लिए तुमारा जालिंग, तुम कितने अच्छी हो तस लाक भैरोव की तिजोरी की डुबली के चाबी, मेरे पास है भैरोव की तिजोरी की, और मेरे जिंदगी की पहले मेरा काम हो जाए रामाना और उसके परिवार से मुक्ती पालो तो तुम पर भरोसा रखो सरिता कभी दोखा नहीं देती अभी लाता हूँ दस लाक क्या, दस लाक? हाँ, हाँ, दस लाक मैंने प्रॉपर्टी डिलर से बात कर रखी है हम तुमारे इस मकान को गिरवी रखतेंगे वह हमें 10 लाक दे देगा लेकिन, लेकिन मिर माता पिता अरे उनके आने तक तो मैं ऐसे 10 मकान तुमारे नाम खरीद दूँगा मैं तुमारी मेरा मन तुमारा और तन्दी तो मेरा हो चुका है दमन? वह? वो मैं क्या मुझे शर्म भी आ रही है और डर भी लग रहा है किस बात का लवका गुद नियूज गुद नियूज गुद नियूज वेरी गुड मुबार्क हो अरे मेरी अुलाद तुम्हारी कोक में करवट लेने लगी इसमें डर और शर्म की क्या बात है बस हम जल्दी ही शादी कर लेंगे कब मेरा एक काम हो जाए और तुम्हारे माता पिता यात्रा से लौट आई तब सच दमन ने कभी अपनी दिर्वला को धोखा दिया है नेवर यूर ग्रेट दमन वो तो ठीक है लेकन जवाब नहीं स्वामी जी का आक्स निरंजन स्वामी जी क्या चाहिए आपका आशिरवाद आखंड सभागवती भव यह क्या आशिरवाद दे दिया और आप गई नहीं स्वामी जी वो वो यही न कि स्मग्लिंग में 40,000,000,000,000 रुपह लगाया जाये के नहीं है जी स्वामी जी स्मग्लिंग क्या अच्छा काम है स्वामी जी आजकल तो स्मग्लिंग को बहुत बड़ा व्यापर मना जाता है ऐसे बड़े बोपारी बहुत बिमार होते हैं जी स्वामी जी जिनकी किस्मत में दूब कर मरना ही लिखा होना वो फांसी से नहीं मरा करते जी, जी मैं और सुनो जैसे करम करोगी न, बैसे फल पाओगी फैंटास्टिक वांडरफुल कसम है राख बहर भी की देखा, देखा हमारे टाइम बाम का टाइम ही वो देखो हमारे आदी कष्टी लेकर चल पड़े है जहाँ जाया, इससे सावान फेंगा गया फिर टाइम बाम फटा, गुभारे निकले गुभारों के नीचे पेटियां पेटियों में हमारा स्मगली का सामान कल चालीस लाग के चार करोड तुम लोगों के होंगे और एक करोड के दस करोड मेरे होंगे चलो तुम भूटूस भूस चलो सुआमी जी हम लुट गये, आप लोग आबाद रिकप से, लेकिन सुआमी जी, वभरी के लिए आप ही ने तो आशिरवात दिया था morning. चुट चूट हमने ये कहा था, हमने ये कहा था, कि जैसे कर्म करोगी, वैसे फल पाउड हे, हम ये देख रहे है rate, कि आप एक बेसुरी बांसुरी बनती जा रही हैं परमात्मा आपको बेसुरा समझ कर गटर में फैंक देगा स्वावीची किशमा कीजी हमारे कुछ आदमी पकड़े गए हैं आपको इस चमतकार दिखाईए ना कोई जमतकार नहीं पापियों की पापी जाने या जाने परमात्मा और सुनो अगर मेरी मानों तो भगवान राम के बताए हुए अदर्शों पर चलो तो कल्यान ही कल्यान आपके राम जी क्या कर लेंगे अब तो भैरो सिंगी हमारा भगवान है रावन कभी राम नहीं बन सकता जूट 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 कसम हराग भैरवी की हमारे आदियों ने हमें दोखा नहीं दिया ये तो कमबख्त किसमत ही दगाबास निकली अब हमें ये सोचना चाहिए कि हम क्या करें सबसे पहले तो हमें अपने आद्मियों को छुडाना होगा परना पेपरों के फ्रंट पेज़ पर तुम्हारी सारिता की रमन दमन और मेरी सब की तस्वीर चपेंगी लोग समझेगे कि हम स्मगला रहा और हम जेल के अंदर होगे लेकिन उन्हें जेल से छुड़ा है कैसे जाए वहां तो सखत पहरा है और पस्व शाम दिवाकर के अदालत में उन्हें पेश किया जाएगा शाम दिवाकर? ये बहुत ही सखत इंचान है मैं उसे नर्म कर सकती हूँ कैसे? किसी जमाने में जब वो स्टूड़न था उन दिनों मुझ पर जान देता था मेरी शादी के बाद उसका दिल तूट गया उसने सदा ब्रहमचारी रहने का फैसला कर लिया आजकल वो काम के बाद योग साधना में डूबा रहता है तो तुम क्या करोगी? योगी को लो भी न सही भोगी ज़रूर बना जा सकता है वो कैसे? मैं जोगन बनूगी अरे देख के इन बे शर्मों को शर्म मुझे यूँ आई उठा के डफली अरे उठा के डफली गाने लगा मैं बजा बजा के तिहाई कल यूग की कन्या कल यूग की कन्या कल यूग की कन्या मिले जज को चली कल यूग की कन्या हाई हाई कल यूग की कन्या रामा हो रामा हो लजजा है ना लाज है बेशर्मी ही तो काज है पूंजी को ये पूजा समझे पाप का इन पे राज है बिन खिले ही बिन खिले ही मुर्जा जाए पूजा की गली हो रामा पूजा की कली नौ सौचु है था के बिली हाज को चली कल यूग की कन्या रामा कल यूग की कन्या हाई हाई कल यूग की कन्या कल यूग के हैं कल यूग के हैं रंग अनोखे रंग अनोखे रंग अनोखे देखो ढंग अनोखे खुद मियां भीवी को भीवी मियां को निचनिच देते धोखे कल यूग के हैं रंग अनोखे नाम से पावन काम से रावन भाई को ना आये शरम माता भूली अपना धरम तोड़े पाप नगरिया छोड़ राम की गली हो रामा राम की गली नौ सोचु है खाके बिली हज को चली कल युग की कन्या मिलने जज को चली कल युग की कन्या रामा कल युग की कन्या कल युग की कन्या है कल युग की कन्या है क्या बात है कौन है आप लोग योगिरा जी मैं आपके आश्रम की प्रशन सा सुनकर आ रही थी और और ये लोग मेरे पीछे पढ़ गए मुझे बहुत तंग किया भायो आपको किसी को तंग करने का कोई हक नहीं हमने तंग नहीं किया हमने तो सत्य बोला है कोई बात नहीं ब जाते हैं लेकिन आपकी रक्षा भगवान शिर्याम ही कर सकते हैं आपने नजय बोला जयो परंतु सावधान सावधान फिर से बोलो बोल सिया पति राम चंद्र की जै जै योगिरा जी मैं आपसे कुछ बात करना चाहती हूं जी मुझ से जी आये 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 देवी जै क्या बेहन है कैसे क्या बात है बेहन है कि अकई मैं सरीता हूं सरीता आपने मुझे नहीं पहचाना अरें सरीता है मैं पहचाना ही नहीं, खैर मेरे लिए तो अब तुम बहन के समानी हो, कहो क्या बात है मैं मजपूर थी, बहुत पाप हुए मुझसे, आप दिन रात पश्चात आपकी आग में जलती हूँ, मुझे मुगती चाहिए, मर कर नहीं, ग्यान ध्यान के मार्क पर चल कर, आपकी तरह धीरेज रखो, धीरेज रखो, समय बड़ा बल्वान है, और फिर जिसके मन में प्रायश्चित की भावना पैदा हो जाए, उसे तो भगवान यूँ ही माफ कर देता है इसी आशा से तो आपके चरणों में आई हूँ देखे, आपके कपड़े गंदे हो गया है जी, मेरी तो आत्मा बेगंदी हो चुकी है देखे, मन छोटा मत कीजिए, आप जाए मुहाद धोलेजे और कपड़े साफ कर लेजे, जाए लाइए, मैं काटती हूँ ने, आपके क्लिफ क्यों करती है, मैं काट लूगा, आप जाए मुहाद धोलेजे ना न कहिए, बेहन को भाई की सेवा करने का पहला मौका मिला है, आप बैठे, आप बैठे, मैं कारती हूँ लेजी, शुक्रिया, आप भी लेजे ना, जी जीना, तो आप कुछ कह रही थी क्यूज स्पिटाँ क्यूश अज़ क्यूश क्यूश जोड़ दो मुझे यह क्या है आपने आप यह भी मुझे बहन का था गलत तुम वही सरिता हो जिस पर मैं पहले मरता था आज भी मरता हूँ और हमेशा मरता रहुता नहीं, नहीं सरिता तुम कितनी खुब्सूरद लग रहे हैं सरिता लव यू सरिता लव यू माचाओ मैंने आपको योगी समझा था मैं प्रेम रोगी हूँ आप में वास्ना कूट कूट कर भरी है वास्ना वाषना अंदर की गंडकी है, उसे निकाल देना चाहिए, उसे निकाल देना चाहिए नहीं, बचाओ, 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 रामजादे, कमीने, मेरी भावी की इज़प पर हाथ डालता है, मैं तुझे रादा हूँगा क्या हुआ मुझे तुम्हे क्या हुआ था ये देखो तुमें भाई समझती हूँ ऐसे मत काव तुम्हेरे ग्रोड़ qu PB में तुम्हेरे जीनेक नहीं सकता हूँ ज़च приготов ये सब मैने कैसे किया ये तो पाप है ये पाफ है तो आप पुन्या करो आगे की सोचो क्या मतलब कल हुमारे आदमी पांडूरंग और सुल्तान अहमद तुम्हारी अदालत पे पेश किये जाएंगे और तुम उन्हें जमानत पर छोड़ दोगे वरना ये वीडियो फिल्म ना तो तुम घर के रहोगे और ना घाट के ओके चलो भबी बबाई प्रदर मुल्जिम पांडूरंग वल्द जंदा शेकर घानेगर और मुल्जिम सुल्तान अहमद वल्द रहमत उल्ला तोनों रंगे हाथों पकड़े गए सरकारी वकील साहब ने जो इन पर इल्जाम लगाया है वो ठीक लगाया लेकिन मेरी नजरों में ये बेगुणा है इस दुनिया में हर चीज बिक्ती है और हर चीज खरीदी जा सकती है ये दुनिया एक बहुत बड़ा नीलाम घर है लेकिन नीलामी की बोली लगाने वाले सौधागरों को में इतना बता दूँ के कानून की कुरसी पर बैटे हुए जज की आत्मा बिकाउन नहीं और अगर बिक्ती है तो जज जज नहीं बलकि सबसे बड़ा मुझरिम है कानून की जिम्मेदारी सिर्फ पांडूरंग और सुल्तान जैसे लोगों को सजा देना नहीं है कानून की जिम्मेदारी उन लोगों तक पहुंचना भी है जो पांडूरंग और सुल्तान एहम जैसे लोगों को जुर्म करने पर मजबूर करते हैं कुछ लोग दॉलत की महर लगाकर शरीफ बने फिरते हैं ऐसे ही कुछ लोगों का तालुक इस केस से हैं और वो शरीफ लोग हैं मिश्टर हुराइब भरी अदालत में जच शाम दिवाकर का कतल हो गया गोली चिलाने वाले कातिल का कुछ पता नहीं कहते हैं फुस्ट जाल जाल पुस्ट आज पुस्ट थाल रमन है हम गिर्ड क्यों रहे हैं राम जाने राम का नाम बदनाम करने वाले रमन के मुँपर भगवान शी राम का नाम वाह वाह अब आप लोग उठिये अरे कमाल है आपने कहा उठ जाओ और हम उठते हैं और इस पार हम गिरे भी नहीं आप लोग आप लोग इतना गिर चुके हैं कि आपको अंदाजा भी नहीं खायर पावन कुमार जी ये मेरे पती रमन है ये रमन और आप आप सरीता शरमात ये कहते हुए कि आप लोग आप लोग अपराधी हैं अपराधी किसके इस इस देश के इस देश की परंपरा के धर्म के आप आप कहना क्या चाहते हैं प्रमन के नाम वाला भगवान तो नहीं बन सकता लेकिन वो एक अच्छा इंसान जरूर बन सकता है शरीता जी आपको परंपराओं का वास्ता अपने रास्ते बदल लीजिए अब जैसे लोग आप जैसे लोग नहीं बदले न तो इस देश के शास्त्र जो इस संसार के सबसे पहले और पुराने शास्त्र हैं उन शास्त्रों के पन्ने सच्चे भगतों के आंसूं से भीग जाएंगे भीग जाएंगे और कुछ पस सिर्फ इतना ही कि आप लोग आप लोग अपने आपको पहचानो और भगवान से डरो हम भगवान को नहीं मानते चलाएंगे आज से कहां कहा है यह रही वो जज़ की फाइल जिसमें तुम सब के नाम है और मैं यही फाइल पुलीस को दे दूं तो नहीं नहीं भैरो तुम ऐसा नहीं कर सकते हैं कसमर रख भैरवीकी भैरो जब करने पर आए तो सब कुछ कर सकता है तुम्हें फाइसी दिलवा सकता है कतल करवा सकता है भैरो हमने जो कुछ किया तुम्हारे कहने पर किया मैं अपने वफदार कुत्तों को सुर्फ अड़ी नहीं पूरा बक्रा खिलाता हूँ लेकिन वफदारी के अम्तिहान और भी है तो आजमा कर देख लो वो मुर्तिया जो आये उध्या में है उनका पता लगाओ हमने हर तरीखा आजमाया उस गुठीया को भूका प्यसा भी रखा उसके सामने उसके बेटे यानि अपने पति को अपने बेटों से मरवाया उससे चांट से मार देने की धंकी भी दी लेकिन वो गुठीया तस्से मस नहीं होती उन मूर्तियों से पहले एक मूर्ती अगर मेरे मनमंदर में तुमने नहीं सजाए तो कसमर आग बहरवी की आग लगा दूँगा, आग कौन से मूर्ती? जीती जागती, ये मूरत सारी था अब में आप में रहो, मैंने आप ऐसे बाहर होने का वक्ता आ गया है वैसे भी, समगली के दस लाक लेते वक्त, खुद सहरीता ने मुझसे पूस्प्रामस किया था वह, वह और बात थी ये बात भी थी, कि समगली के 10 लाक रुपे लेते हुए, रमन दे मुझसे वादा किया था कि वो सरिता को तलाक देकर बसे शादी करेगा, क्यूं? रमन और सरिता, तुम दोनों को कोई हाथ नहीं बनता कि आपने अपने वादे तोड़ो. भैरो सिंग जूटे वादे करना और दूसरों को धोका देना हमने तुम से सिखाए. कसम है राग भैरवी की, उस्ताद के साथ शागिर्थ चाल चल जाए, ये मैं कभी बरदाश्ट नहीं कर सकता. भैरो सिंग, वो दिन गये जब हम तुम्हारी शतंच के महरेद. सारिता, भैरो सिंग, मैं वक्तारे पर हालाद का चक्र व्यू भी तोड़ सकता हूँ. अच्छा, मैं चाहूँ तो तुम्हे अभी इसी वक्त खत्म कर सकता हूँ, लेकिन नहीं जिस तरह नियोला साब को थका थका कर मारता है, मैं भी तुम्हे उसी तरह मालूगा. साब बनाया है तो साब के सहर से डरना. रमन, तुम्हें ये क्या हो गया है? मा मुझे पागल कुत्ते से बढ़कर पागल भैरवने काटा है, चलो मेरे साथ. एक मामुली सरीता के लिए वो इतनी बकवास कर गया और तुम्हें उसे जाने दिया? कसम है राग बैरवी की, मैं चाहता तो इन सब को अभी मार सकता था. लेकिन अजुद्या में छुपी भी मुर्तियों का क्या होगा? जिनकी जरूरत मुझे सारी दस भी ज्यादा है. पवन तने संकत हरने मंगल मूरति रूप काम लखने सीता सहिते फृदे बस हुसर हूँ बोल सियावर राम चंद्र की है पवन सुथ हनुमान की है सियावर राम चंद्र की है पवन सुथ हनुमान की जय जब मैंने कहा बोल सियावर राम चंद्र की जय तो तुम बहुत जोर से बोले जय इसलिए कि यह मेरा धर्म है लेकिन जब मैंने कहा बोल पवन सुथ हनुमान की जय तब तुम कुछ नहीं बोले नहीं बोला क्यों इसलिए कि यह यह मेरा धर्म नहीं है कि और मेरी मर्जी अनुमान जी की जैन नहीं बोलने वाले एक दिन तुम बहुत पश्ता होगे मिस्टर पवन कुमार आज से तुम्हारी और मेरी दुश्मनी डबल होगी कैसे एक तो तुम्हारा उस उड़ते हुए जासूस के साथ गहराता लोग और दूसरा तुम मेरे हनुमान जी को नहीं मानते अब भी वक्त है बदल जाओ मैं तो तब बदलूगा जब मुझे मेरे राम बदलेगे यकन वो बदल गया है वो कौन भगवानशी राम ठाकुर हनुमान सिंग ये लो भगवान राम का परसाद और यह सुन लो के भगवान राम कभी नहीं बदलते और हां एक लड़का जो रास्ता भटक गया था वो रास् नाम है Mr. Raman शरीता, अच्छा हुआ हमें मूर्तियों के बारे में कुछ पता नहीं था, वरना हम भेहरों को सब कुछ पता देते रमन, जब भेहरों ने मेरी तरफ हाथ बढ़ाया, तो अचानक तुम्हें क्या हो गया? तुम्हें बुरा लगा? नहीं, पहली बार मुझे तुम पर गर्व हुआ गर्व? और मुझ जैसे कमीने इंसान पर, जिसने लोगों के साथ छल किया, धोका दिया, युवा खेला, शराब पी, धिकार है मुझ पर धिकार है रमन सहरीथा, बेटे तो अपने पिता की पूजा करते हैं, लेकिन मैंने तो अपने बाप को ठोकर मारी, दिकार है मुझ पर, मुझे जिन्ना रहने का कोई हट नहीं, कोई हट नहीं रमन, होसला रखो, सब ठीक हो जाएगा ठीक होगा नहीं, ठीक करना होगा सबसे पहले, माँची को समझाना होगा माँ को तो मैं समझा लूँगा लेकिन उससे पहले दमन को मरिदा का सबक दो सिखा दू मुझे असकी कोई जिरूरत नहीं, छोड़ो मुझे, छोड़ो मुझे मैं कहता हूँ छोड़ा मुझे दमन मैंने तुम्हारी उलाद को महीनों अपनी कोक में पाला और आप कहते हो इसकी कोई जुरुरत नहीं इसका क्या सबूत है कि ये बच्चा मेरा ही है दमन हाँ तुम्हे बच्चा किरवाने के लिए पैसे चाहिए वो मैं दे सकता हूँ वैसे एक लेडी डॉक्टर मेरी पहचान की भी है दमन दूसर से पहचान करवाने वाले आज तुमने अपना अस्ती चेरा देखला दिया रोमत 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 बेटी बेटी रोमत हमने सब सुन लिया ये तो मेरे लिए और भी असान हो गया दमन निर्मला का रिष्टा मांगने कमला वहन आई थी मुझे जो पूछना है मैं उससे पूछूँगा शादी मा को करनी है या मुझे जो कुछ कहना है मुझसे कहिए तुमसे कहनों के कह रहे गया तुमसे तो निर्मला की जिन्दगी की भीक ही मांग सकता हूँ बिखारी से भीक मांगने क्या फाइदा निर्मला की चिंता है तो डालिये मेरी जोली में 10-20 लाग 10-20 लाग तमन निर्मला की चिटी से पता चला कि तुम माकान गिर्वी रखवा कर दस लाग पहले ही ले चुके हो अब तो हमारे पास सिर्फ गरिवी कांचल और इस लोटे में गंगाजल ही पचा है इस गंगाजल को संभाल का रख लीजिए अंतिम समें काम आएगा शर्मा जी एक बात कान खोल कर सुन लीजिए जो बाप अपनी बेटी को दहज में कुछ नहीं दे सकता उसे जहर खाकर मर जाना चाहिए मत कहो भगवान के लिए ऐसा मत कहो इन पर दया करो दया करो और निर्मला की कोग में जो पल रहा है वो हमारा अपना ही खूल है उसका तो सोचो ममी डैडी तो बिलकुल सुठ्या गए है आओ आओ हम कलब चलें अरे कलब क्यों किसी निरामकार जाओ और एक दूसरे की बोली लगाओ बहुत से रुबहें मिलेंगे बहुत से रुबहें चट अप यो ओल्ड मैं दमन लेट्स गो लेट्स गो लेट्स गो गो को यह मैं कह रहूँ है भाई साब जूता उठाई है और मारिये मुझे मैंने अजी संतान को जन्म क्यों दिया भाई साब जहां मर्यादा का गला खुड़ दिया जाए वो घर घर नहीं शम्शान होता है मैं इस घर को जला कर खाक कर दूगा इस घर को आख लगा दूगा जला दूगा अगर ऐसा किया तो उससे क्या होगा मन को शान्ती मिलेगी नहीं प्रेक्षा की घरियों में मन का संतुलन नहीं खोया परते भगवान राम पे विश्वास कीजिए सब ठीक हो जाएगा बेटा यह ठीक कह रही है कौन है यह मा यह पवन कुमार है मेरा प्रनाम स्विकार कीजिए चीटे रहो बेका भगवान राम तुम्हें लंबी उमर दे माजी कसम है बजरंग बली की इसे तो लंबी सजा मिलेगी मैं छुट्टा नहीं करवाऊंगा मैं ऐसा भी नहीं करूंगा क्या देखिए जो अड्रेस आपके कार्ड पे लिखा है वहां पमन कुमार नाम का कोई आदमी नहीं रहता इहां यही है ना आपका कार्ड इसमें मेरा फोन नंबर भी है आप फोन कीजिए अपनी तसल्ली कीजिए चातुर हनुमान सिंग चात अर नहीं, हम ठाक और हनुमान सिंग है, फोन, फोन करके आते हैं बेटल हो हो हलो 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 एलो नहीं हलो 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 खेर छोड़िये, आप कौन से नमर से बोल रहे हैं? पाइव, सेवन, फिर सेवन, थ्री फाइव जिरो यही ना, सत्य कहा आपने, देखिए, आप जहां से बोल रहे हैं उसका यही अड्रेस है न, तुलसी निवास, 47 जय हिं सोसाइटी, फिर सत्य कहा आपने, यही श्री पवन कुमार जी का निवास थान है, पवन कुमार जी का, हलो, हलो, देखिए लेकिन जब मैं वहाँ पहुचा था, तो मुझसे यह कहा गया था, कि पवन कुमार नाम का कोई आदमीवा रहता ही नहीं है, यह सत्य कहा आपने, क्या आपने श्री पवन कुमार जी से मिलने के लिए, अनुमती ली थी, भानुमती? भानुमती नहीं, अ अनुमती क्या होता है? परमीशन, यहनी के आग्या, जी नहीं, मैंने आग्या तो नहीं ली थी, मगर, कान में उंगली मत करो, अरे, तुम्हें कैसे पता चला? सामने खड़ा हूँ, सामने? घर सुनो, हाँ, बेना आग्या के, कोई व्यक्ती श्री पवन कुमार जी के देखिये, मैं ठाकर हनुमान सिंग बोल रहा हूँ, चातूर हनुमान सिंग, चातूर नहीं ठाकर, ठाकर हनुमान सिंग, उफ ये भी चातूर कह रहा है, ठाकर हनुमान सिंग जी, छी पवन कुमार जी से मिलने के लिए, कई लल्लू पंजू आपते रहते हैं, क्या, आप, आपने मुझे लल्लू पंजु कहा जो आप है मैंने वही कहा जूट कैसे बोलता मैं आपको गोली मार दूँगा क्यों मैं आपका कोई सगा संबंदी हूँ हलो हलो देखिए आप मुझे सिर्फ इतना बताईए कि इस वक्त श्री पवन कुमार कहा मिलेंगे जी वो शिरी दसरजी से मिलने रगुभवन गये है रगुभवन रगुभवन तो यही है क्या आप दश्रजी है जी हलो आप एक मिनट चुप रही है चुप रही है एक मिनट क्या आप दश्रजी है जी हां सत्या नाश किसका मेरा मेरा सत्या नाश और किसका बेरी बेरी आप ठाकूर हो गई ना तसली सुनिये मिस्टर पवनकुमार येस तुम्हारा पीछा नहीं छटना चाहे लग जाएं हतकडियां समझें इंस्पेक्टर जी अब आप ये नहीं करेंगे क्या ओके इंस्पेक्टर क्या है डाट क्यों रहे हो हवान राम का प्रसाद ये ये ले लेता हूँ क्योंकि ये रिश्वत नहीं है समझें चया है बजरंग बली देते रहो ठीक है ये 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 क्या चक्र है ये चक्र ये चक्र चक्र यूस भी बड़ा है आप इस चक्र में मत पढ़िये शर्मा जी आपकी बेटी निर्मला निर्दोश है अगवान राम पे विश्वास रखिए एक दिन उसको उसका बर अवश्य मिलेगा तुमारे भूमे गी चक्र ये ये मैं कह रहा हूँ शर्मा जी आपको चारोधाम की यातरा का फल मिलेगा परंतू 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 क्या शर्मा जी कभी कभी एक जनम का प्राश्चित किसी दूसरे जनम में करना पड़ता है मैं मैं समझा नहीं क्या करेंगे समझके चलिए मैं आपको घर छोड़ दू अच्छा महां जी प्रणाम भगवान राम तुम्हें सुखी रखें बेटे धन्य जिसका दिल रोता हो न उसे कम से कम आँखें तो पहुंच लेनी चाहिए आई शर्मा जी इधर ता बेटे सुन जिन्दगी का कोई भरोसा नहीं मैं जाने ये सांस कब निकल जाने आँ माँ ऐसा मत बोलो बगवान तुम्हें हमेशा जिन्दा रखे बहुत दिनों से एक बात मेरे मन में चुब रही है कौनसी बात माँ बारसों पहले पापियों ने अपने देश से मूर्थियां चुराकर विदेशों में बेचना शुरू किया उसक्त अयोध्या में तुमारे पुर्खों के मंदिर से राम, सीता और लक्षण की कीमती मूर्थियां चुराने के बहुत कोशिश की गई फिर सदियों पुरानी उन मूर्थियों के साथ उनके अनमोल आबुशन भी मंदिर से उठाकर तुमारे ताथाजी ने ऐसी जगे चुपाकर रख दिये जहां कोई न पहुंच सके कौन सी जगे मान? यही रास तो तुझे बताना है बताओ अयोध्या में नहीं नहीं बिटे दिवारों की भी कान होते हैं चरकानी धरला तब से उस मंदिन में रामनौमी नहीं मनाई कई उसी दिन से क्लेश ने सारे परिवार को चकड रखा है आने वाली रामनौमी के दिन तुम उन मुर्तियों को उसी मंदिर में इस्तापित करके अपने हाथ से खूब धूम धाम से रामनौमी मनाना सारे संखट दूर हो जाएंगे बेटे मा, तू रामनौमी की चिंता ना खर मैं ऐसी धूम धाम से रामनौमी मनाऊंगा अब देखती रह जाएंगे हाँ बेटे हाँ मा क्या बेटा इस वक्त मुझे एक ही चिंता खा रही है किस बात की वो शर्मा जी की और भोली बाली निर्म लागी मा बेटाज़ कर ऩुम कर ऐंक मा बेटाज़ कर दो कि अ petite मा मा य takiej like म प्यार के नाम पर थोका, माबाप को मेरे लिए जहर खाला पड़ा, मुझे जिन्दा रहने का कोई अधिकार रहे तुम्हें जिन्दा रहने का अधिकार है, तुम्हारा धर्म युद अब शुरू होता है, तुम्हें जीवन में जीवन में बहुत कुछ करना है, बहुत कुछ मुझे बहुत कुछ करना है तुम्हें यहां के आले में आई हो ओ दहेज के दीवानों लोद लहन की डोली आई मातार पिता की अर्थी संग दहेज में लाई इन लाशों को यहां क्यों लाई हो इसलिए कि आप इन पर अपनी लालत का पट्रॉल डालो और लगा दो आग लगा दो आग लेकिन हमने क्या किया है तुमने क्या किया है दमन, सुना तुमने, तुम्हारी जादी निर्मला से होगी, नहीं तो तुम्हारे शरीर और आत्मा दोन्हों को चलनी कर दोगा, यह मैं कह रहा हूँ बेटे दमन, यह पुलीस केस है, चलनी से फोन करो, इसमें जरू उनके कोई चाल है, जाओ यह ममी, दैस्ट वई इंपार्टेन्टिण, दमन, तुम फोन नहीं करोगे, अगर तुमने फोन किया, तो गवाही तुमारे खिलाफ जाएगी मेरे खिलाफ गवाही, किस बात की, कौन देगा गवाही, मैं और सरीता सरीता तुम्हारे कहने से गावाई तेगी, जो मेरे कहने से भैरफ सिंग के पास नहीं गी मा, औरत वैश्याओं की दलाली करती है ये तो सुना था, मगर एक मा, एक सास, अपनी बहु की, अपनी बेटी की दलाली करने पर उतर आये, ये कभी सपने में नहीं सोच सकता था होश में आओ, रमन, रमन, होश में तुम आओ, अगर तुमने निर्मला को नहीं अपनाया, तो मैं तुम्हारा दिन का चैन और रातों की नीद दोनों हरम कर दूगी हमारे इशारों पर नाशने वाली हमी को आँखे दिखाती है, आप और आपके खांदान की जूटी शान और शौकत को बचाने के लिए, मैं आज तक आपके इशारों पर नाशती रही, लेकिन आज मेरी आँखों से ब्रह्म का परदा उठ गया है, याद रखिए, जब तक अवरत की आँखे घुंगट में रहती है, तो समझो वो नम्रता की देवी है, और जब वो घुंगट उठा देती है, तो उसकी आँखों से निकलने वाली ज्वाला सारे सुष्टी को चला देती है, बत्तमीज, और कुछ कहना है? हाँ! घुम की ब्रहांगी नहीं सूरज पुझा दूगी मैं घुंगटा, जला दूगी मैं यह रसमें, मिंटा दूगी मैं घुंगटा जला दूगी मैं बच्पन से ही नारी ने बस्त्या की शिक्षा पाई है चार बूंद आसू ही आफिर इसकी कठिन कमाई है जिन्दा आख में जलने को कल राम ने था मजबूर किया बैठ चिता पे सीता ने पावंता का सुबूर दिया कोई माने या ना माने है आज भी वही पसाने अरे आज भी सीता जलती है बस किसी ना किसी बहाने बहाने मिता दूँए मैं, घुंगता जला दूँए मैं ये सूरच बुझा दूँगी मैं गुंगता जला दूँए मैं चुटकी भर सिंदूर पे जीवन दे देना आसा नहीं जो मंडी में भिकता हो वो नारे का भगवान नहीं रूप न देखे दौलत देखे जिसे किसी का दर्ग नहीं मानवतानी लाम करे जो सच कहतो वो मर्द नहीं नारे घीतारा मायन नारे पूझा का दर्गन अरे छोड़के अपनी मर्यादा जब राम बनेगा रावन रावन जला दूँगी मैं रस में मिता दूँगी मैं ये सूरज बुझा दूँगी मैं घूंगता जला दूँगी मैं जिसने बेटी जनी नहीं बेटी की विदाई क्या जाने क्या जाने जिसके पाप नहीं जखमी वो पीर पर आई क्या जाने क्या जाने सेवा करने को बेटी भी इससे बड़ा सम्मान नहीं कन्यादान से बढ़कर पावन जग में कोई दान नहीं जग में कोई दान नहीं नारी ही बेटी पहना नारी ममता की मैना बाब उन से बस बेटी मांग मत मांगो तुम गहना अर मत मांगो तुम गहना बस लालच की हद होली नलगा तुलन की बोली बस लालच की हद होली नलगा तुलन की बोली बरना धुर्गा बन की जला दू मैं दहेज की डोली डोली जला दूँगी मैं रस में मिता दूँगी मैं ये सूरच बुझा दूँगी मैं भूंगता जला दूँगी मैं बस बेटी बस चुपो जो बगवार के लिए चुपो जाओ, मैं तुम्हारे पाप अड़ती हूँ, हाँ चोड़ती हूँ तुम सब के, हाँ चोड़ती हूँ मैं अपना करते भूल गई थी, भूल गई थी, कि मैं एक आउरत हूँ एक पत्नी हूँ, एक सास, एक पहू, एक माह हूँ और मैं, मैं भी कभी निर्मला की तरह किसी की बेटी थी तुम भी नाटकर रचाने लगी हो, अम मेरा आकम सुनो, तुम सब इसी वक्त इस घर से बाहर निकल जाओ ये सारी जायदाद भैरों सिंग ने मेरे नम कर दी है, सिर्फ मेरे नहीं दमन बिटे, ऐसे मत को हो, ऐसे मत को हो नो, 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 टाइम वेस्ट, मनी वेस्ट तुम्हारा शागेरधून, जो तुमने बनाया, बन गया And now, every one of you, get lost दमन, get out ये क्या कर रहे है पड़्चा जो यहां से, अगर हम नहीं जाये तो कसम है राख भैरुवी की भैर उर सिंग इतनी आसानी से तुम लोगों को चाने भी नहीं देगा कामरी न मुझे बताया कि तुम्हारी बुड़िया मा ने तुम्हारे कानों में मूर्थियों का राज बताया है अब तुम्हे खुद बताना होगा कि वो मूर्थिया कहा है मुझे कुछ मालूम नहीं बेटे यह सब क्या हो रहा है कुछ नहीं माजी कुछ नहीं बस सरफ इतना बता दिजी कि वो मूर्थिया कहा है मूर्थिया? ह punish you ! मुझे नहीं मालूम .. माताची को नहीं मालूम !! बता दिजी न 것 . मुझे नहीं मालूम .. मुझे नहीं मालूम ! cancel mantash बहुश होगयी ! औरे alors discussed house 해서orth form माना वारा होता mare च्छा! लेकि ओरieu thinking ऺैन बता दे ! जल बता दे, वो मूर्थिया कहा है नहीं बताउंगा अरे बता दे, बैरो सिंग की भैरवी से डर मैं मार जाओंगा, मगर नहीं बताउंगा अरे, बैरो सिंग, तेरे सारे परिवार को राग भैरवी सुना देगा राग भैरवी के जिरे बेडर दी बनवारी भैरो सिंग, राग भैरवी अच्छा राग है, सुनकर हमें प्रसंता होगी तुम कान, मिस्टर पवन कुमार याद आ गया? हाँ, मिस्टर पवन कुमार बोलिए देखो पवन कुमार, भैरो सिंग के सुरू में राग भैरवी बहुत ब्यानक होती है जरा अला भी? कसम है राग भैरवी की तुम भैरो सिंग हो या उगरवादी? भैरो सिंग, और ये है भैरो सिंग का पहला सर जी, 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 कितना बेसुरा, बिलकुल बेसुरा भैरो सिंग, तुम्हे संगीत से बहुत प्रेम है आओ, मैं तुम्हारे साथ यूखो और तुम्हें पूरी सरगम सुर में सुनाता हूँ सा, रमपा, सा, सा, र Greek, रमपा, सरे, जी, कितना सा, रमपा, सरे जमपा, सरे जमपा रम रppt、 रम रभर, धनी सा रमपा, था ये, लाउ भाइ! अー! जाइ! हिवा! हुई! ईー… हुई! वा! प्सुफ! प्सुफ! खाइ! बोल्ष वापटिल मत denied kì जएокой! कि अजजे और लॉट है इंगे रवा मुलू सा सा रि रुग सार कि आप आंट नपनी बतो का सागे मरा, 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 सारे गमापा, सारे गमापा था, तैनों मैं सिद्धा करदा ओ, रावन दे पुतरा, पहरूने को मुतरा हैनो, हुमने गामा सुनो मेंधी पे लागी, मांडवे एनों रंग गयो, गुजराग के मेंधी रंग लाग्यो लाग्यो, अमें तोके देखाची एए, एप बबु मोशाई एक तो सुनो, एक तो सुनो की कोबोर, बाल चे बालो, कुब बालो आयायो, अमा, रंबो कस्टम जी एक चेटम जी एना समाचारम सौक्किम सौक्किम, बोलो शृरी राम शृरी राम हुम, भात अच्छी, एवरोपरसाद खश्राओ आय, दुस्मन के लग्यो काता जय श्री राम जय श्री राम भैरो सिंग, भ्रस्टाचारी, ना जाने भगवान ने तुझे क्यों पैदा किया है? मरो भाले को, ये मैं कही रहा हूँ, मरो पुली स्टेशन माजी जय ओ आपको? दिल का दहरा रामनों में करीब आ रही है मेरा कोई बुरोसा नहीं मैं रामनों में देख पहूं या नहीं विश्वासर किया, आप रामनों में दरूर देखेंगे ठीक है मैं तुम्हे बताना चाहता हूँ के मूर्तिया कहा है होसला रखिये, विश्वास रखिये इनको बानी दीजे मरी अब तुम्हे बताना होगा मूर्तिया कहा है विए कर देखिये वाँ, गिली गिली कर्टे लाँ! ये, मुझे! का हो का? ये परल सेंकि राँ, परली कि राँ! पुलिस, पुलिस! खबर्णार, हर्जा, हर्जारा कहता है, हर्जा! कान खोल कर सुन लो, अगर किसी ने भी पुलिस को मेरे बारे में कुछ बताया, मैं तो अपने आपको बचानूगा, लेकिन इसे, इसे तो तुम्हारा अपना खून है, इसे कोई नहीं बजा सकता, समझेए! प्रभू, ये, ये किना? पवन पुत्र, तुमने हमारी आग्या का उलंगन करके अपने बल का प्रियोग किया है, अब तुम्हें एक साधान मनुष्य की ही शक्ती रहेगी! जो, जो आग्या प्रभू, जो आग्या? ना मैं भैरुन सिंग की गोली से बचता, ना मा जी को गोली लगती, मैंने प्रभू की याभ्या का उलंगन करके अच्छा नहीं किया, पुलिस! कसम पजरंग बली की पवन कुमार, तेरा पीछा नहीं छोडूँगा मैं, चाहे लग जाए हतकडियां! मेरा अपराद क्या है? मुसीबत तो इसी बात की है कि मेरे पास सुबूत नहीं मिल रहा, लेकिन तुम अपरादी हो! पोस्मोटम की रिपोर्ट से तो साफ जाहिर हो गया है कि निर्मला के मापाप ने आत्मत्या की और निर्मला के बयान से तुम बच गए! लेकिन उस वक्त तुम वहां मौजूद थे! जब दशरत की मा को गोली लगी उस वक्त भी जनाब वहीं मौजूद थे! जी जी क्या करते हो! हनुमान सींके गुस्ते से डरो! सच सच बताओ यह गोली किसने चलाई थी? कौंसी गोली? तवन कुलो! जय हनुमान तसंत हिदकारी रखी एओ प्रभु जी लाज हमारी, बचरंग बली ये भी सब, ये भी सब तुमहरीवजजे से हुआ है। चलो, हनुमान जी से माफी माँगो. मैं हनुमान से माफी नहीं माँगूँ। क्यों नहीं माँगोग staff? मैं ये सुर्फ चिर राम से माफी माँगता हूँ. अजीब आद्मी हो तुम. तुम राम को मानते हो और हनुमाणी को नहीं मानते है नहीं नहीं, नहीं, नहीं देखो, देखो, तुम जहां भी जाते हो, कोई न कोई घोटाला होता है मुझे, मुझे शक की नजर से देखते हैं हाँ, हाँ, शक की नजर से नहीं, बलके मुझे यकीन है मुझे यकीन है कि उस उड़ते हुए जासूस के साथ भी तुम्हारा कोई यहरा संबनías स परू हिलो. मेरा ... मेरा किसी जासूस के साथ संबन नहीए हॉआ ... तो फिर तो फिर तुम कोट हो मैं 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 तो अब मैं भी नहीं ओफ ओ बजनक बली। मैं क्या करूँ। आप मुझे जाने दीजिए, दर्श्र जी के पास मुझे हास्पिटल जाना है। जाओ, जाओ दर्श्र जी के पास, सुनो। हाँ आज तुमने वो नहीं किया। क्या। अब करूं, तो किस मुझे करूं। जो करते तो अच्छा होता, क्यों? क्यों कि मुझे अच्छा लगता है, जाओ! और सुनो, आज तुमने मुझे वो भी नहीं दिया, क्या? प्रसाद, प्रसाद की तो अब मुझे जरूरत है, मैं चलूँ जी का जाओ, जाओ जाओ जाओ! अजीब बात है, पैसे लिए बगार आप एडमिशन नहीं देंगे, देख नहीं रहा है, इनकी हालत कितनी बिगण रही है! मजबूर है मैडम, तो इसका मतलब यह हुआ गरीब यह एक सजा है? आप इन्हें किसी सरकारी हस्पिडल में ले जाएए? गए थे, लेकिन वहाँ डॉक्टरों की हर्ताल है, यह, कल योग है, कल योग, यहाँ डॉक्टर भी स्ट्राइक पर जाते हैं, शहर में सरकारी हस्पिडल का एक ही है? डॉक्टर साफ, हम दूसरे सरकारी हस्पताल भी कहे थे, वह हस्पताल का स्टाफ अर्थाल पर है डॉक्टर स्ट्राइक पे, कहीं स्टाफ स्ट्राइक पे, इस देश का प्या होगा? बहें, छोड़ो और सोचो कि आप क्या करें? बहें, मैं किसी दोस्ते कुछ मांग लेता हूँ पवन कुमार जी के होते हुए कहीं और जाने की क्या जुरूरत है? बहें, पैसे वाला पवन कुमार कोई और था, अब तो मैं आप लोगों से भी निर्धन हूँ जी, मैं समझी नहीं मैं समझा भी नहीं सकता अब तो सिर्फ एक ही तरीका है क्या? पवन कुमार जी, आपका बहुत बड़ा उपकार होगा आप ये जेवर बेच कर चल्दी से पैसे ला दीजे है? हेराम मारीज की जान बचाने के लिए अबला नारियों को जेवर बेचने पड़ते हैं वा, आरे कल्जू, वा डॉक्टर साब आप इने एडमिट कर लिजे थोड़ी देर में पवन कुमार ची रुपए लेखर आ जाएंगे ठीक है बाई, मरीज को अंदर लेओ बाबू, मेरी मदद करूं मेरी बीबी अस्पताल में बाबू बाबू, ए बाबू, मेरी मदद करूं मेरी बीबी अस्पताल में क्या आप, आपका नाम जगन्हात है ना चंदन लगा के आप कैसे जानते हैं मुझे आप जो लीला रचाते हैं ना वो मैंने देखी है बाबू, उस लीला खा तो सरुडाश हो गया कोई आके मंदब में आग लगा गया चंदन लगा के चंदन लगा के नहीं बाबू, चूना लगा के प्रोमत, भगवान राम प्यासता रखो ठीक धंक से काम करो, सब ठीक हो जाएगा मैं भगवान का इस परण करूँगा भगवान राम का जाप इस युक का एक बहुत बड़ा मंत्र है किसी मंत्र का जाप करो, समझे करूँगा, मैं भगवान का जाप करूँगा कि अपना बगवान तो ये है अगर अगर ब्रेक नहीं लगाता तो आप गाड़ी के नीचे आजयते दस्तची बिमार हैं मैं उनके इलाज के लिए जेवर बेचने आया था किसी ने मेरी जेब काट ली शुक कीजिए किसी ने गला नहीं काटा गले की मुझे चिंता नहीं चिंता है तो ये कि आप दस्तची का इलाज केसे होगा पवन कुमार जी आप आज तक मुझे गला समझते रहें आपको नहीं मालूम के ओरत को दिल कितना नाजब और कोमल होता है जी चली मैं आपको पैसे देती हूं इलाज के लिए आपको बहुत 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 दुन्यवाज जली भवान आपको भला करे भाईवजी घाड़ी जल्दी चलाएगी क्या कहा उसे नहीं मालूम के मूर्तिया कहा है बखवास करता है कसमराग बहर भीक उसे सब मालूम है के मूर्तिया कहा है लेकिन वह बता नहीं रहा है अपने आदमी छोड़कर, उसके जिसम से बून-बून खुन निकल वालो, अपने आप बता देगा अरे भाई, उसका खुन बाएगा तो खुन सड़ जाएगा, लेकिन सड़ावा खुन ये तो नहीं बताएगा के मूर्तिया कहा है हम, देखो मिल चार, तुम्हें काम करो, ये पावन कुमार मन का बहुत अगड़ा है, और तुम तन की बहुत अगड़ी हो मतलब, मतलब ये कि ये वो घी है जिसे टेड़ी उगली से ही निकाला जा सकता है हे राम हे ले लाम दो मुझे उन्हें रिशनान करना बड़ेगा ये खलुखतर, ये खलुखतर, ये खलुखतर, ये खलुखतर तश्र जी के लिए उर्पय दिये नहीं और मुझे कमरे में बंद कर लिया आप कामनी नहीं कमिनी है यह खालुक्ता यह खालुक्ता यह खालुक्ता वो मेरा खुस्टन है एक शगुफता ऐसा बता ढों नुक्मा प्यारों ने हो जाए फुक्ता फुक्ता बोल क्या तेरी मर्जी है तेरे रूब की न चाह तेरे रंग का न भै मैंने यही कहना है तु भी बोल सियापति राम चंद कीजे यखा लुखता, यखा मुखता मैंने रुखता, मैंने रुखता अब मैं कहा जाओ अब मैं कहा हूँ अब मैं कहा हूँ भारू कर जो, गोर कर जो रूप मेरा है एक औरा दर्पन रूप मेरा है औरा दर्पन कर ले इसमें अपने दर्शन धुक्रादी ना बन अपरादी धुक्रादी ना बन अपरादी आजा लगा ले पेम समाधी अजा जा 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 यह यह तेम समाधी जीवन भर ना दीखी वोगी दीखी ताबो शे बोल क्या तेरी मर्जी है बोल क्या तेरी मर्जी है रख पास वो तुषय तेरे कांकी वो है तेरे मत मारी है तु भी बोल सियापदी रामचंद कीजे सियापदी रामचंद कीजे सियापदी रामचंद कीजे यखा लुकता यखा मुकता मैंने लुकता मैंने लुकता करेंट एक collective खरुद से लिगकाक कि लाबका प्वरादी उसे थे उसे युड़ोगma अग्ज॑न. हुट! मेसिरें! शो! जिसे समझाओं तो कैसे समझाओं अरे भूल जाएं का भक्ति भक्ति भूल जाएं का भक्ति भक्ति भदन मेरा है जाओ और आंकों से चलके भूल क्या तिर मरसी है बोल क्या तिर मरसी है तेरे दिल में जो है वो तुभक्ति भे में भी कहूं तुभी कह अरे बोल सियापति रामचंद कीचे सियापति रामचंद कीचे सियापति रामचंद कीचे यखनुकता यखनुकता मैं नहीं रुकता नहीं रुकता बोल सियापत के बच्चे, तुझे रिजाने के लिए कामनी ने अपना अंग अंग दिखाया, मगर धीड तू शकंजे में नहीं आया, अरे क्यों शकंजे में नहीं नहीं आया, अब तो मूर्तियों का रास बताओगे, मैंने ना बताया है, और नहीं बताओंगा ताड़का के अगर तु रास नहीं बताओगा, तो तुझे पैसे नहीं मिलेगे, और अगर पैसे नहीं मिलेगे, तो दश्रत का इलाज नहीं होगा, और दश्रत मर जाएगा, जाको राखे राम, मार सके ना रावन, रावन? हाँ हाँ कि अब दो इस पवन कमार को और तब तक किसे बुका प्यासा रखो जब तक ये बताना दे कि मूर्तिया कहा है अब तुम्हारा रास्ता बिलकुल साफ है अब तुम ध्यान से सुनो तुम्हे क्या करना है तुम अपने घरवालों के पास जाओ उनसे जाकर इस तरह मिलो जैसे कि तुम बिलकुल शर्मनकमार हो ताकि उनसे मूर्तियों का राज हसल कर सको और जैसे वह मूर्तिया मिल जाए और उन्हें लेकर सीधा मेरे पास रामगर्ड की हवेली में पहुंचाऊ। ओके। रामगर्ड अब देखो। शारीता को लाने मत भूलना है। ठीक है। अब जाओ अस्पितार। ओके। पता जी, मा मुझे माफ कर दो प्लीज। अब तुम यहां क्या लेने आये हो। एक भाई का प्यार, जो मैंने पागन पन में खो दिया था। और एक मा का अंचल, जो वक्त की धूप से जलने से मुझे बचाता रहा। चलो, रात का भटका सुबह घर तो आया। रमन, दर्वाजा बंद कर दो। आज मैं तुन सब लोगों को मूर्तियों का राज बता देना चाहता ह। जी बता जी, गावर से सुनो, आयुद्या जी में अपनी पराणी जगे है ना, यहां गनेची की मूर्ति है। हाँ मुझे याद है, मैं और अमन भाया कभी कभी वहां जाया करते थे। उस मूर्ति के नीचे एक पराणा खना रहे थे। और उसी में वो तीन मूर्तियां रखी। कमला, उन मूर्तियों को गंगा जाल से असनान करवाकर राम नौ में के दिन हम अपने कुल मंदर में उनकी फिर से स्थापना करेंगे। फिर इश्वर की कृपा से हमारे परिवार पर कोई कश्ण नहीं आएगा। लेकिन डाक्टर साब आपको जाने नहीं तेंगे। अरे डाक्टरों का क्या है। डाक्टरों की मर्जी के खिलाब मरीज भगवान के द्वार तक पहुंच जाता है। मैं क्या यूद्या जी नहीं जा सकता। नहीं पिता जी इस हालत में आपको वहां नहीं जाना चाहिए। डामन ठीक कहता है पिता जी दिल के मरीज को रिस्क नहीं लेना चाहिए। अच्छा जैसे तुम लोगों की राय है। मगर रमन डामन तुम दोनों का वहां जाना बहुत ज़रूरी है। शरीता भी जात में जाएगी। जहां रमन वहीं शरीता। रमन दमन शरीता। तो फिर निर्मला का आपके पास रहना बहुत ज़रूरी है। कमला। जी। उन मूर्तियों की स्थापना का काम विदी पूरवक होना चाहिए। आप चिंता मत कीजिए। मेरे होते सब काम सिस्टेमेटे। कमन बेटे! तुम्हारे होते होए नहीं! हम सब क्या होते हुए। हाँ वही ममी, हमारे होते सब काम विदी पूरवक होगा। कमला, जी। टाइमवेज। मनिवेज। जाओ जाओ, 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 ज चापपाश खोलो, खोलो राम दूत अतुलित बलधामा अंजनी पुल्द पगन सुत नामा महावीर विक्रम बजरंगी कुमति निवार सुमति केदंगी चंचन वर्न विराज सुबेशा कानन कुंडल कुंचि चुकेशा कंचन वर्न विराज सुबेशा कानन कुंडल कुंचित केशा अरे आप जी मैं हनुमान चालीसा सुनना था आपने बंद क्यों कर दिया मस्यों ही इसमें बड़ी शक्ती है सब कष्ट दूर हो जाते है पमन कुमार जी जी जब हनुमान चालीसा में इतनी शक्ती है तो हनुमान जी में कितनी शक्ती होगी यही एक ऐसा देश है जहां भगवान के भक्त की भी पूजा की जाती है बाकी हनुमान के बल की बात वराम किराम जाने आपने ठीक कहा पमन कुमार जी दमन कहा है मैंने उन सब को युद्या जी बेज़ दिया है दमन सुदर क्या है दमन नहीं सुदरा वो भैरो सिंग के कहने पे चाल चल गया है मगर मैंने तो उसको मूर्तियों का सब राज बता दिया है और युद्या जी बेज़ दिया है हमें हमें फॉरन और युद्या जी जाना चाहिए क्योंकि वो लोग वो लोग वहां पहुंचने वाली होंगी भाया यह तो वही जगह है जहां बच्पर में हम खेला करते थे कमन बेटे रमन फेरो हम बच्पर यह लू कमन श्री राम चंद्र क्रिपालु भजुमन अरण भवभय दारुनम नव कंज लो चन अंज मुख कर कंज उनकंजारुनम श्री राम चंद्र क्रिपालु भजुमन यही है वो मूर्तिया अंदर्प अगनित आमित्साभी ना जाने कितनी अन्मोल मूर्तियां चुराकर पापियोंने इस देश से बाहर भेज दी हैं उन पापियोंने मूर्तियों को नहीं बलकि अपनी आत्मा को विच्चा है भईया आप और भाबी यह मूर्तियां लेकर चले हम आते हैं प्रियाम चंद ग्रुपान भजुमन अरन भववय दारुण भजु दीन बंधु दीनेश दानव दैत्य वंशनिकन ममी चलिए देखते हम पेटियों में क्या है हाँ हाँ चलो हाँ हाँ चलो शल चंद दशरत नंदना शेयाम चल्व प्रुपान भजुमन अरन भववय दारुण तमन, मा का है? मा, मा और मैं पेटि लेके आते हैं तुम ये मूर्थी लेके चलो कमन, मा का है? मा, वो तमन, तमन, तमन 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 दो मां नहीं दो रामांखि नहांखि नहांखि रामांखि रामांखि एंपना टामांखि ये पात्रो और्या कर दाती हमक, कर दो तो कर दो को साहई है उन्मेंभा उन्मेन हाजू दमान, दमान गाड़ी रोको कमला, ये, ये क्या हुआ? कमला ने मुझे मारा उसके बाद अचानिक क्या हुआ? ये लोग सपहा है बाहर तो कोई भी नहीं है, मूर्तिया भी नहीं है इसमें जरूर दमन का हाथ है उसकी नियत खराब हो गई रजाने उसे भाई भावे के साथ कैसा सुलुक किया होगा उने कहां ढूडे हम ये, मैं जानता हूँ वो भैरों सिंग के ठीकाने रामगड में मिलेंगे पकलाईने बलेचलाईने रामगड की हवेली में सारिता तुमने क्या कहा शिगार नहीं करोगी अरियो नादान जो भी नड़ की रामगड की सवेली में आती है वो हमारी मर्जी के मताबक सज़ती है और जब वो सजा कर आती है तो फिर भैरों सिंग राव भैर्विजनाने से पहले उसके हाथों में खुद काज की चूड़ियां पहनाता है क्योंके सेज पर चूड़ियों की खनक रागभैर्वी के सुरों में चलतरंग की तरह बचती है जो आज भी बचेगी चुनो उठो नहीं, नहीं दमन नमुना नहीं, नहीं, नहीं तो फिर हमारी बात मान लो वरना बिल्कुल इसी तरह गोलियों की बचार रमन के सीने पर होगी अगर, अगर मैंने तुम्हारा कहना मान लिया तो तुम रमन को छोड़ दोगे हाँ, ज़रूर छोड़ देंगे लेकिन जब तुम हमारे प्यार के पिंजरे में कैद हो जाओगी तब हम इस पंची को आजाद कर देंगे नहीं, सरीता नहीं मैं जानती हूँ मुझे क्या करना है आ, यह हुई न बात अरे, चुड़िया हाँ यह यह तो सरीता की चुड़िया है चलिए, गाड़ी ठीक हो गई रामगड पहुंचना है बैरो सिंग, सरीता की चुड़िया मैं पहना हूँ क्या कहा चुड़िया तुम पहना होगे दवन, तुझ जैसा कमीना भाई ना तो इत्यास में कभी पैदा हुआ है ना कभी होगा जानता है जब रावन ने माता सीता का हरन किया था तो शिरीराम को ढूंटे ढूंटे उनके कहने मिले उन्होंने वो गहने दिखला कर लक्षमन से पूछा लक्षमन, क्या तुम इन गहनों को पैचानते हो तो लक्षमन ने कहा मैंने माता सीता के केवल चरन देखे हैं केवल चरन एक भाई वो था और एक तू है तू अरे खून के रिष्टों की ना सही कम से कम भाबी और देवर जैसे पवित्र रिष्टे की तो लाज रखता मंगल भान अमंगल हारी द्रहु सो दश्रत अजर दिहारी शीरा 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 ख्यारो भाबी ये देवर तो तुम्हारे पाउंच रिए काबल भी निरा मा कहूं तो किस मूल से कहूं मुझे माफ कर दो भाबी मुझे माफ कर दो अच्छा अच्छा तो अब तुम रुमाइन के देवर बन गए हो हाँ ताले सराम जाबे कर बन तुर से तुम्हारे रूप के सामने ये रंग बरंगी चूडियां बिलकुल फीकी लग रही है भेरो ये चूडियां बड़ी सितमगर है बहुत कुछ करती है क्या तुम नहीं जाते चूडियां क्या है ये तो तुम ही बताओगी कि ये चूडियां क्या है रंग रंगेले नीले पेले और चम के लिए चूडियां इंद्र दनुष के रंग दिखाए ये बड़ के लिए चूडियां और करने पे जो आ जाए तो है प्यार चूडियां और करने पे जो आ जाए तो है कटार चूडियां क्या क्या नसी तम हाए क्या क्या नसी तम हाए राती है चूडियां जब भी इसी कलाई में आती है चूडियां बे शर्म है कुछ भी डला जाती है चूडियां बाते हो छुपाने के बताती है चूडियां बे शर्म चूडियां बे दर्द चूडियां बे शर्म चूडियां बे दर्द चूडियां कुछ चूडियों से चूडियां कुछ चूडियों से चूडियां लड़ने लगी ती कल्ब कहने लगी के चल्ब जरा साजन के पास चल्ब साजन के पास चल्ब सुनकर ये बात मैंने खवाया ना एक पल्ब पर विल रहे ने जी मेरी तलाए यूं मसल्ब एसे ही मुझे एसे ही मुझे रोग सता के चूडियां बे शर्म चूडियां बे दर्द चूडियां बे शर्म चूडियां बे दर्द चूडियां क्या क्यान सितन खाई ये धाती है चूडियां जब भी किसी तलाए में हाती है चूडियां अरे ओ, पहनार जो साजन पहनाए जो साजन तो है सुहाग चूड़िया पहनाए बेगाना तो है एक आग चूड़िया प्रीतम इने छेड़े तो है एक राग चूड़िया दिश्मन छुए तो रिष्टों पे है दाग चूड़िया नजर पड़े गैर की तो रूलाती है चूड़िया बेदर्द चूड़िया बेशर्म चूड़िया तो रिष्टों पेशर्म चूड़िया तो रूलाती है चूड़िया जभी इसी गलाई में आती है चूड़िया जो काली चूड़िया थी जो काली चूड़िया थी पुतलियों में ढल गई जो नीली चूड़िया थी रगों में बदल गई जो थी गुणाबी गालुप तिल्टे भिखर गई जो लाल थी रगों में लगों मन उतर गई यूनस नस में तोरत जाती है चूडिया बे शर्म चूडिया बे दर्द चूडिया बे शर्म है कुछ भी नल जाती है चूडिया बाचे हो छुपाने की बताती है चूडिया बे शर्म चूडिया बे दर्द चूडिया पूपरीव यूडिया बेंग बेला ब YO की बेम चूडिया बेला हता बेला हताउ जाती हाँ कोडिया बेला है बेला कि अता बेला का बेला हता Выसंस भी लाद मेंगा रयु़ पाली चलो, फैक दो रिवालवर कसम है राग भेरवी की तुम लोगों का एक पल भी जिन्दा रहना मेरे लिए खतरनाक है नहीं भेरो समझी भेरो बेटो दामन छोड़ दो इन लगों को छोड़ दो छोड़ दो छोड़ दो छोड़ दो आप लोग जाईए निकलिए यहाँ से राम हाँ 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 मैं चाहता तो इन सब को जान से मार देता लेकिन गोली की मौत से तड़प नहीं होती मेरे यह ग्लास खाली होने से पहले अगर तुम्हारे जिसन से तुम्हारे कपड़े अलग नहीं हुए तो मैं इन सब को कुटों की मात मार दूगा यह दूसरा खूट है पॉँऽचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचच नहीं हो प्याए कि शीराम शीराम आँ मैंने जेर रही कपड़े उतारने को कहा है कैसा मेराख भेरवी की बढ़ना ग्लास खटम हो जाएगा चलो जल्दी करो जल्दी करो जल्दी करो भेराख सेंग नहीं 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 सरिता नहीं नहीं बेड़े नहीं बेटे नहीं ए राम भगवान के लिए बागवान के लिए अपने वस्तरमात उतारिये श्राम, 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 श्र पुक दिराओद कर दिराओड दिराओदst चर्दी चर्ति, दिराओद वर taller Detğ Geschirid slk कर अद दिए नहा कर दे कि अरा रंधित वरा युट कर दोड़ा नहा कर दोड़ा आप भगवान राम का भधन गाईए, मुझे भैरों का नाश करना है आप झाए, मढ़े दोल्सबर्णेक flourाण कंधने डरे का चरणाए, मढ़े राम जय दोलिए मढ़े हम ध्यूए दोलिए अउनिनन इभावा में जय दोलल explan K του हो मिद दोलट्वाला चय हम की के अएटृत। क्रिम खर देला हुई खर देला कर देला कुर । भी खाहिए कर देला कर देलाensive वत था थे ś ś ś ś पैरो में आया, पैरो! आज़ या पैरो? सेड लो मेद कर दो. सार किare! सार सार सुच! सेड लो! से हाताה! जेशी राम, जेशी राम, जेशी राम को लेके आयुद्या जी जाए रमन्दमन को मैं अपने साथ ले आऊंगा जो आध्या हो नहोग मुझे तो ये कोई अवतार लगते हैं सरिता जी जरुकिए अब आप लोग आयुद्या जी के लिए पधरिये रहे शिरा वाक止 रागभेर उ कह भार में। दुर्द ढूरू तुर्द बीमित रते दो कि मतिके एफ शानी व史र हीए घयायरा cham जी पावर कुमार जी अरे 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 मैं ये क्या बन गई अरे पहरो अब बोलो मैं बोलूंगी नहीं तो? मैं तो गाऊंगी क्या? क्ञा, और क्या न से तुम shear ड ढाती है चुडिया जब भी इसी तलाइ में आती है चुडिया बेशर मैं कुछ भीनला जाती है चुडिया बेशर मैं कुछ भीनला जाती है चूडिया बाते हो छुपाने की बताते है चूडिया बेशर मेचूडिया, बेजर्द चूडिया बेशर मेचूडिया, बेजर्द चूडिया भैरों यह रहा तुम्हारा असली रूप माल लंकेश जो प्पटे हुए खेस इस बार लंकेश शीता को उठा कर ले जाएगा रिशी केश पर नह कर सकेगा कोई मुझ पे केश राम इस युक में तुझे मार कर सारी दुनिया के दिल को पुछाओंगा ठेश मैं रमन और तमन को लेकर आयुद्या जी की ओर उड़ जाओंगा और तुम मुढोगे उपर लंकेश उत्रो सिवाई उत्रो अरी यह तो कोई नोठंकी वाला लगता है मुझताрист तुक्स मकश सब्सक्राना क्या बखवाद कऱों? पहली मातने वाला न को अभी है.. मरने वाला? अरे लेकिन तुम कहा से गिरें? कैसे गिरें, पहन कुमार पहन कुमार वलन, बलो.. उर्ता हआ मूर्तियों के सार आयोगा आयोदया की तरफ। आयोदया अरे ये अरे आप तो सचमुछ मर्या हवल्दार इस लाश को जी पे डाल दो हम्म, पवन कुमार बोल्सिया वर्राम चंद्र की जै अये आये पवन कमार जी आये मूर्तिय स्थाफित कीजिए अरे यह तो ठाकुर हनुमान सेंग है जल्दी चलिए जल्दी चलिए दर्वादा बंद कर लिजिए किवाड बंद कर दीजिए अब आप इतना बता दिजिए कि आपका असली रूप क्या है मेरा रूप? जी हाँ, ये मैं कह दिया हूँ मैं, मैं श्री राम का एक भगत हूँ तो फिर आपको श्री राम जी की सोगन्द है जी आप अपना असली रूप बता दिजिए मेरा असली रूप देखना है ना तो उसकी आगया श्री राम के चर्णों में पढ़के लिजिए क्योंकि मैं प्रभु की आगया को बिना कुछ नहीं कर सकता ए बग्मान श्री राम ए प्रभु पमन कुमार जी को आगया दिजिए कि वो आपना असली रूप दिखाएं मैं भगवान श्री राम का भगतू हूँ हानुमार मैं कहता था ना ये जरूर कोई अव्तार है पमन सुतान हुमान की दर्वाजा खोल तेरा पीछा नहीं चड़ना में आजी खोल दर्वाजा दर्वाजा खोल दो चेक मैं आखरी बार कहता हूँ दर्वाजा खोलो चै बजरंग बली मेरा नाम ठाक और हनुमान जी है चलो अवल्लार गिरफतार कर लो चलो पहा निकलो एक एक करके और चाला की नहीं अच्छा इंस्पेक्टर साहब आप जिने गिरिफतार करना चाहते हैं वो साक्षात हनुमान जी है अच्छा चोड का भाई गिरह कड है जी यह मैं कह रहे हूँ चलो पच्ता होगे चलो बोल सिया पति राम चंद्र की जाएं बालत भगवान राम तुम्हारा भला करें थैंक्यू ठारो आच्छा तो तुम हो मेरा शक्त सही निकला और वो भी भेज बदल कर लेकिन मैं चक्कर में आने वाला नहीं कामममुक्त नहीं होतं हरुआ क्षि़ाब्धार मेड़खरममु हिशंटाँव मगर दूसरे देश के छासूस बीद इसके जासूस तुम धूचले लिए झालनष जावत प्रणा करूब के देखा, देखा ये है मेरे बजरंग बली, प्रणाम करो इने मैं उसे ही प्रणाम करता हूँ जिसे करता आय और करता रहूँगा अच्छा, पश्ता होगे, पता है, इद ही बजरंग बली के आशिरवाद से आज मैंने उस उड़ते हुए जासूस को पकड़ा है यानि तुम्हें पकड़ा है अब देश कोई खत्रा ने खत्रा है बालक क्या जब तक जब तक इस देश में लोगों के च्रितर नहीं बदल जाते खत्रा बना रहेगा जब तक इस देश में बलादकार होता रहेगा खत्रा बना रहेगा जब तक इस देश में दहेज प्रता रहेगी खत्रा बना रहेगा जब तक प्रान प्रान और भाशा भाशा के जगड़े चलते रहेंगे खत्रा बना रहेगा जब तक धर्म के नाम पर निर्तोष लोगों के खून होते रहेंगे खत्रा बना रहेगा जब कि मावाप को कोई इद्शिकार नहीं कि वो अपनी संतान का नाम देवीदेवताओं पीज पैगंबरों अव्वतारों और गुरों के नाम पे रखें अगहां रखें तो नमें उनके संसकार भी डालें अगर मावाप संसकार न डाल सके तो नजवानों को चाहिए कि अपने अपने धर्म का पालन करके देश की रक्षा करें, तभी इस देश में राम राज जैसा सुन्दर आ जाएगा बहुत खुब, बहुत खुब, देखो, बहुत हो गई लेक्षर बाजी, अब चलो, जेल में तुम्हारे लिए बंदबस किया है, चलो बालक? बालक नहीं, मेरा नाम हनुमान सिंग है हनुमान सिंग जी, मैं तो चला है, कहाँ? अपने सिरी राम के चर्णों में, जैए सिरी राम! संकत हरने, मंगल मुर्ति रूप काम लखने सीता सहिते, रिदे बस हुसर भूप बोल सियावर राम चंद की, बवन सुद हनुमान की, जैए सियावर राम चंद की, बवन सुद हनुमान की, जैए